तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग न्यूमेरिकल क्वेश्चन देखने वाले हैं, यानी कि अंकिकी प्रश्नोत्तर, ठीक है। ये Bharti Bhawan book से जो भी न्यूमेरिकल हम लोग देखेंगे वो Bharti Bhawan book से है। चलिए सीधा वीडियो को स्टार्ट करते हैं, इसके बाद हम लोग क्वेश्चन आंसर को भी देखने वाले हैं। तो चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर से कर दीजिएगा। तो यहाँ पर देखिए पहला नंबर जो क्वेश्चन है वो आपको स्क्रीन पे भी शो हो जाएगा। तो वहाँ पे बोल रहा है कि प्रकाश को सूर्य से पृथ्वी तक पहुँचने में आठ मिनट बीस सेकंड लगता है और सूर्य से पृथ्वी की दूरी पंद्रह करोड़ किलोमीटर है, तो प्रकाश की चाल ज्ञात करना है, ठीक है। तो जो पहले दिया हुआ उसको लिख लेते हैं, उसके बाद समझते हैं। तो जो हमारा पहला नंबर है क्वेश्चन, उसको अगर हम लोग सोल्व करें तो जो पहले दिया हुआ है उसको लिखेंगे, ठीक है। तो दिया हुआ है कि प्रकाश की जो पहुंचने में जो समय लगता है, यानी समय जो है वो दिया हुआ है यहाँ पर समय, इसको हम लोग टी से सूचित कर सकते हैं। समय दिया हुआ आठ मिनट, आठ मिनट बीस सेकेंड है, ठीक है। तो सबसे पहले तो इसको हम लोग एक यूनिट में सेम चेंज कर लेंगे। ये आठ मिनट है और ये बीस सेकंड है, तो आठ मिनट एक मिनट में साठ सेकंड होता है, तो आठ मिनट में कितना सेकंड हो जाएगा, आठ गुना साठ सेकंड और प्लस ये बीस सेकंड पहले से था, यानी टोटल ये हो जाएगा सेकंड, ठीक है। यानी इतना सेकंड और इतना सेकंड, इसको एस से लिखते हैं, इतना सेकंड। तो अब ये आठ छक्का अड़तालीस और एक शून्य है तो एक शून्य, ठीक है, इतना सेकंड और प्लस में बीस सेकंड, टोटल हो जाएगा चार सौ अस्सी और बीस को जोड़ेंगे तो टोटल कितना आ जाएगा, पाँच सौ सेकंड आ जाएगा, ठीक है। पाँच सौ सेकंड ये है, पाँच सौ सेकंड मतलब कि आठ मिनट बीस सेकंड अर्थात पाँच सौ सेकंड समय लगता है पृथ्वी पर आने में प्रकाश को, ठीक है। तो समय दिया हुआ है और दूरी जो है ना, पृथ्वी से जो दूरी है सूरज की, वो दिया हुआ है, वो दिया हुआ पंद्रह करोड़ किलोमीटर। तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर, तो अगर हम लोग करोड़ में देखें तो पंद्रह करोड़ है, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख दस लाख, फिर करोड़ हो जाएगा, करोड़ हो जाएगा और ये दस करोड़ हो जाएगा, यानी दो दो चार दो छः एक सात शून्य रहेगा पंद्रह पर। तो इसको लिख सकते हैं पंद्रह गुना दस के पावर सात, और ये किलोमीटर पर सेकंड है, स्पीड का यूनिट है, एक किलोमीटर पर सेकंड, यानी इतना जो समय लगता है। और जो दूरी है, दूरी यहाँ पे दिया हुआ है इतना किलोमीटर है, ठीक है, इतना किलोमीटर ये दूरी है, सेकंड नहीं है, चाल नहीं है, तो ऐसा नहीं रहेगा। तो पंद्रह किलोमीटर दूरी का मतलब पंद्रह गुना दस के पावर सात किलोमीटर है, ठीक है। किलोमीटर में दिया हुआ पंद्रह करोड़ किलोमीटर, तो पंद्रह करोड़ किलोमीटर को ऐसा हम लोग लिख सकते हैं। तो जो दूरी दिया हुआ है पंद्रह किलोमीटर, पंद्रह किलोमीटर अर्थात इसको लिख सकते हैं पंद्रह गुना दस के पावर सात किलोमीटर। यहाँ पर देखिए समय हो गया पता, दूरी हो गया पता, अब अपने को यहाँ पे प्रकाश की चाल निक-, निकालना है, ठीक है। तो चाल निकालने के लिए आपका फार्मूला होता है चाल बराबर यहाँ पर फार्मूला क्या होता है, दूरी बटा समय। तो दूरी कितना है, चाल बराबर फार्मूला होता है दूरी बटा समय, यानी दूरी में समय से भागा दे देंगे तो चाल निकल जाएगा। तो ये दो चीज़ पता होगा तो ही चाल निकलेगा, या फिर इसमें से तीनों में से कोई भी दो पता होगा तो तीसरा हम लोग निकाल सकते हैं। तो चाल बराबर दूरी बटा समय है, दूरी यहाँ पर दिया हुआ कितना है, पंद्रह गुना दस के पावर सात है किलोमीटर में, और समय है कितना, पाँच सौ सेकेंड है, ठीक है। अब ये दस के पावर सात है, मतलब एक पर सात शून्य है, तो यहाँ से हम लोग ऐसा भी कर सकते हैं दो शून्य और इसमें दो शून्य कट जाएगा, तो यहाँ पे क्या बचेगा, ऊपर बचेगा, यहाँ से पाँच तिया पंद्रह भी काट सकते हैं, पंतिया पंद्रह। देखिए यहाँ पर पाँच तिया पंद्रह ये कट गया और दो शून्य से इसमें दो शून्य कटेगा तो यहाँ पे पाँच शून्य बचेगा, ठीक है। तो ये हो गया हमारे पास तीन और गुना में ये दो शून्य तो इसमें से कट गया तो दस के पावर पाँच बचा। तो ये हो गया किलोमीटर और ये सेकंड में था तो किलोमीटर पर सेकंड, ठीक है। ये किलोमीटर पर सेकंड में आया चाल, यानी ये प्रकाश की चाल हो गया किलोमीटर में। लेकिन अगर मीटर में पूछा जाए या मीटर में लिखना हो तो मीटर में बदलने के लिए किलोमीटर को मीटर में बदलने के लिए एक हज़ार से गुना करना पड़ेगा, चूँकि एक किलोमीटर में होता है एक हज़ार मीटर, तो एक किलोमीटर में एक हज़ार मीटर, तो इतना में इतना गुना एक हज़ार करेंगे ना, तो सिंपल सी बात है ये किलोमीटर में है, अगर मीटर में चेंज करना होगा तो बराबर तीन गुना दस के पावर पाँच पहले से है और इसमें तीन शून्य और आ, आ जाएगा, मतलब एक हज़ार से गुना करेंगे तब ये हो जाएगा किलोमीटर नहीं मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड। तो इसको फाइनली लिखेंगे तीन गुना पाँच शून्य पहले से था, तीन शून्य ये जुटेगा तो दस के पावर आठ हो जाएगा मीटर पर सेकेंड। तो ये हो जाएगा मीटर पर सेकेंड और ये किलोमीटर पर सेकेंड में ऐसा होगा, ठीक है। तो फाइनली क्या होगा, प्रकाश की चाल, तो अतः प्रकाश की चाल जो होगा वो हो जाएगा अतः प्रकाश की चाल बराबर थ्री गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड होगा, या फिर किलोमीटर में लिखना चाहे तो उसको भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा पहला था। अब हम लोग दूसरा numerical देखते हैं। तो दूसरा नंबर आपके स्क्रीन पे शो हो रहा होगा, वहाँ पे बोला कि निर्वात में प्रकाश की चाल दिया हुआ है तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड, जो कि सबको पता है प्रकाश की चाल निर्वात में क्या होता है, यानी वायु में लगभग सेम ही मानते हैं तो इतना ही होता है। और एक प्रकार के कांच में उसकी चाल 1.80 इतना गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड है, तो उस कांच के अपवर्तनांक का मान निकालना, अपवर्तनांक निकालना है, उस कांच का अपवर्तनांक। तो हमने पहले बताया था जिसका अपवर्तनांक निकालना है वो नीचे रहता है, ठीक है, यानी उसमें प्रकाश की किरण आती है। तो पहले तो जो दिया हुआ है उसको लिखते हैं। तो दूसरा नंबर को अगर हम लोग सोल्व करें तो सबसे पहले जो दिया हुआ है कि निर्वात में प्रकाश की चाल, ठीक है, तो निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल बराबर तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकंड, जो कि हमने अभी निकाला। तीन गुना पॉइंट के बाद जीरो का वैल्यू नहीं है तो उसको हम लोग तीन लिख सकते हैं, ठीक है। और उसके बाद बोल रहा था कांच में उसकी चाल, यानी कांच में प्रकाश की चाल, ये निर्वात में था, इस बार कांच में प्रकाश की चाल भी दिया हुआ है, कांच में प्रकाश की चाल दिया हुआ कितना था, कांच में प्रकाश की चाल है वन पॉइंट एट जीरो गुना दस के पावर एट है मीटर पर सेकेंड। तो वन पॉइंट एट जीरो गुना दस के पावर एट है और मीटर पर सेकेंड है, ठीक है। हालांकि इसको वन पॉइंट एट भी लिख सकते हैं। तो पूछ रहा है कांच का अपवर्तनांक, तो कांच का अपवर्तनांक निकालना, अपवर्तनांक का फार्मूला क्या होता है, सी बटा भी। अगर हम लोग ऐसे देखें, अपवर्तनांक को एन से सूचित करते हैं और इसका फार्मूला होता है सी बटा भी, यानी ये तो निर्वात में प्रकाश की चाल होगा और ये जिस माध्यम में, उस माध्यम में प्रकाश की चाल होगा जिसका अपवर्तनांक निकालना होगा, तो उसका अपवर्तनांक यहाँ पे कुछ आएगा दोनों में भाग करने पर। तो यहाँ पे तीन चीज़ है और इस तीनों में किसी भी एक का मान निकालना हो तो हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है, वही कंसेप्ट से। तो उस कांच के अपवर्तनांक का मान निकालना है, तो कांच का अपवर्तनांक निकालना है, तो कांच का अपवर्तनांक, जिसका अपवर्तनांक निकालना है, कांच यहाँ पे सापेक्ष की बात नहीं बोला किसके सापेक्ष निकालना है, हालांकि दोनों का यहाँ पे दिया हुआ है तो इसी के सापेक्ष निकालना है, ठीक है, इसी के सापेक्ष निकालना होगा। तो कांच का अपवर्तनांक सिंपल सा लिखेंगे, कांच का अपवर्तनांक या फिर डायरेक्ट आप अपवर्तनांक का फार्मूला जो तो वो लगा सकते हैं। तो कांच का अपवर्तनांक निकालना है तो कांच की प्रकाश की चाल नीचे रहेगा, ठीक है, जिसका निकालना है वो नीचे रहेगा। कांच में प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, और ऊपर तो कॉमन रहता है निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में, निर्वात में प्रकाश की चाल रहेगा वो, ठीक है। तो बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल है तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड और इसका है वन पॉइंट एट जीरो गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड। तो ये तो मीटर पर सेकेंड, मीटर पर सेकेंड यूनिट का काम खत्म, क्योंकि हमने पहले भी देखा था अपवर्तनांक का कोई यूनिट नहीं होता है। दस के पावर यूनिट एट इसका भी है, दस के पावर एट इसका भी है, तो ये भी खत्म हो जाएगा, ठीक है। बचेगा फाइनली क्या, तो तीन ऊपर बचेगा, सिंपल से एक स्टेप और लिखते हैं, और नीचे वन पॉइंट एट जीरो बचेगा। तो ये दशमलव को अगर हटाएंगे दस, ठीक है, तो दशमलव को हटाएंगे, दशमलव के बाद इधर दो अंक है तो ऊपर दो शून्य आएगा, ठीक है। तो या फिर एक दशमलव को अगर इस दशमलव के बाद एक जीरो का वैल्यू नहीं होता, अगर इस जीरो को इग्नोर भी करते वन पॉइंट एट भी लिखते तो दशमलव के बाद एक अंक होता तो ऊपर एक शून्य बढ़ता, यानी तीस रहता। वैसे भी यहाँ पर देखिए एक शून्य से ऐसे दशमलव को हटाया, अभी तो ऊपर ऐसे था, जब दशमलव को हटाएंगे तब ऊपर दो शून्य बैठेगा, और चूंकि दो अंक है और नीचे एक सौ अस्सी है, वैसे भी एक शून्य से एक शून्य इधर कट ही गया तो तीस बटा अठारह है। और इसको छोटा करेंगे तो देखिए यहाँ पर पाँच छक्का तीस कट जाएगा और तीन छक्का अठारह कट जाएगा, यानी यहाँ पे पाँच बटा तीन आता है, और पाँच बटा तीन आता है यहाँ पर, तो ये हो यही इसका अपवर्तनांक होगा। हालांकि पॉइंट में इसको लाना है ना, तो तीन से पाँच में भागा देंगे तो तीन इकाई तीन बचेगा दो, ठीक है, दो बचेगा। तो यहाँ पर पॉइंट देंगे, चूँकि दो से तो लगेगा नहीं, तो जीरो, तीन छक्का अठारह, फिर दो ही बचेगा, मतलब इसी प्रकार से ये आता रहेगा, one point six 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 आता रहेगा। तो इसको आप ऐसा लिख सकते हैं, वन पॉइंट सिक्स सेवन लिख सकते हैं, ठीक है, इसको। तो इसके बराबर में क्या लिख सकते हैं, वन पॉइंट सिक्स सेवन, एक बढ़ा देंगे यहाँ पर तो हो जाएगा, चूँकि ये अनलिमिटेड बार आएगा ऐसा वन पॉइंट सिक्स सिक्स सिक्स, तो वन पॉइंट सिक्स सेवन लिख देंगे। तो ये हमारा कांच का अपवर्तनांक आ गया, ठीक है। ये तो अब हम लोग तीसरा नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। तो तीसरा नंबर में बोल रहा है निर्वात में प्रकाश की चाल, इसमें भी दिया हुआ है, और बोल रहा है कि अपवर्तनांक इसमें दिया हुआ है वन पॉइंट यानी डेढ़ है इसका, वन पॉइंट फाइव जीरो अपवर्तनांक वाले कांच में प्रकाश की चाल क्या होगी। तो इस बार देखिए निर्वात में प्रकाश की चाल दिया हुआ है और कांच का अपवर्तनांक दिया हुआ है, ना कि चाल, तो उसमें चाल निकालना। अभी हमने बताया कि किसी भी दो का मान पता रहेगा तो तीसरा हम लोग निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले निर्वात में प्रकाश की चाल पता है, जिसको हम लोग सी भी लिख सकते हैं। तो निर्वात में प्रकाश की चाल दिया हुआ है, हालांकि इसको हम लोग लिख लेंगे पहले से ही ताकि टाइम बच जाए, ठीक है। निर्वात में प्रकाश की चाल पता है आपको तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड होता है, ठीक। तो ये होता है निर्वात में प्रकाश की चाल। और कांच का अपवर्तनांक दिया हुआ है, कांच का अपवर्तनांक बराबर कितना है, कांच का अपवर्तनांक है यहाँ पर वन पॉइंट फाइव जीरो, तो वन पॉइंट फाइव लिख सकते हैं इसको, वन पॉइंट फाइव जीरो है तो हालांकि लिख देते हैं इतना है। तो कांच में प्रकाश की चाल निकालना है, तो ठीक फार्मूला लगाते हैं, कांच में प्रकाश की चाल निकालना है, कांच का अपवर्तनांक दिया हुआ है, तो अपवर्तनांक का फार्मूला क्या होता है, एन बराबर वैसे देखें तो होता है सी बटा भी। इस बार फार्मूले से ही बनाते हैं डायरेक्ट, ऐसे आप लिख सकते हैं कि कांच का अपवर्तनांक बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल बटा कांच में प्रकाश की चाल। ये तो निर्वात में फिक्स रहेगा और जिसका अपवर्तनांक निकालना वो नीचे रहता है। हालांकि इस, इस बार अपवर्तनांक दिया हुआ है, लेकिन किसका दिया हुआ है, इसका दिया हुआ है, तो ये नीचे ही रहेगा ना, इसी का अपवर्तनांक दिया हुआ है। तो एन बराबर हो जाएगा, इस बार हम लोग ऐसे बनाते हैं, इस बार हमने पहले बनाया था वैसे, तो आप लोग हर तरीके से बना सकते हैं, आप अच्छे से लिख कर भी बना सकते हैं, ऐसे भी बना सकते हैं। सी में कितना प्रकाश की चाल, तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड है। तो यहाँ पर ये हमने लिखा और इसका तो निकालना है, भी, भी के जगह पे भी लिख सकते हैं कांच में प्रकाश की चाल, तो ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो एन तो दिया हुआ है ना यहाँ पर, एन का मान भी दिया हुआ है, एन का मान कितना था 1.5। ये जो अपवर्तनांक है ये क्या है, इसको एन से डिनोट करेंगे, तो एन बराबर 1.5 ही लिख सकते हैं, उसको 1.50 है तो 1.5 लिख सकते हैं उसको, ठीक है। भी का मान निकालना तो भी जो इधर भागा में है ना, इसको इधर लाएंगे गुना में, चूँकि इसका मान निकालना है तो इसको एक तरफ रखेंगे, तो इसको इधर लाएंगे गुना में आएगा, यानी भी हो जाएगा, भी 1.5 है और इंटू इधर भी हो जाएगा बराबर थ्री इंटू टेन के पावर एट है और मीटर पर सेकंड है। ये जो डेढ़ है गुना में अब इधर हो गया, ये इधर आएगा तो भागा में, तो भी बराबर तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकंड है और नीचे आ जाएगा डेढ़। तो डेढ़ से देखिए डेढ़ दूनी तीन तो कट ही जाएगा ना। वैसे अगर आप देखें तो दशमलव अगर हटाएं इसको तो ऊपर हो जाएगा तीस, एक दशमलव हटाएंगे, दशमलव के बाद एक अंक है तो सिर्फ एक शून्य ऊपर बैठेगा और गुना दस के पावर एट है मीटर पर सेकंड है और नीचे बच जाएगा कितना, पंद्रह हो गया, तो ये पंद्रह दूनी तीस कट जाता है, तो दो से कट गया तो अब आ गया दो गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकंड। तो ये हमारा आया भी का वैल्यू, और भी क्या है तो अतः यहाँ पे लिखेंगे अतः कांच में प्रकाश की चाल, कांच में प्रकाश की चाल बराबर दो गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकंड है, ठीक है। ये अब ऐसे तो चाल वगैरह बताया हुआ है और इतना ही होता है। तो इस प्रकार से हमने चाल को भी निकाली, अपवर्तनांक दिया हुआ रहेगा तो, और चाल रहेगा तो अपवर्तनांक निकाल सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। चौथा नंबर क्वेश्चन में बोला कि निर्वात में प्रकाश की चाल दिया हुआ है और यदि जल अपवर्तनांक दिया हो तो जल में प्रकाश की चाल निकालना। सेम क्वेश्चन है, यहाँ पे सिर्फ जल है, कांच जो वहाँ पे था, यहाँ पे जल है, इसमें प्रकाश की चाल दिया हुआ है, इसका अपवर्तनांक निकालना है, ठीक है। नहीं, जल का अपवर्तनांक दिया हुआ है, जल में प्रकाश की चाल निकालना है, ठीक है। तो जो दिया हुआ है सबसे पहले उसको लिखते हैं चौथा नंबर क्वेश्चन। तो दिया हुआ है कि जो निर्वात में प्रकाश की चाल आपको पता है वैसा ही दिया हुआ रहेगा। तो निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल दिया हुआ है, इसको सी से हम लोग लिख सकते हैं, सी बराबर इतना तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड, ये सबको पता है दिया हुआ है। उसके बाद पानी का अपवर्तनांक यहाँ पे दिया हुआ है, चूँकि पानी में प्रकाश की चाल निकालना है तो जल का अपवर्तनांक दिया हुआ है, जल का अपवर्तनांक, अपवर्तनांक दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है? जल का अपवर्तनांक है यहाँ पर वन पॉइंट थ्री थ्री, तो ये रहा वन पॉइंट थ्री थ्री। तो निकालना क्या है? जल में प्रकाश की चाल। तो वही फार्मूला लगाएंगे, जल में प्रकाश की चाल को यहाँ पे भी मान लेते हैं, या फिर ऐसे भी लिख सकते हैं जल में प्रकाश की चाल, यानी भी इसको बोल सकते हैं, और ये निकालना है तो ऐसे इसका फार्मूला भी डायरेक्ट लगा सकते हैं, जैसे कि n बराबर होता है c बट्टा भी, n अपवर्तनांक है, c निर्वात में प्रकाश की चाल और भी जल में प्रकाश की चाल। इसको निकालना है, इसको इधर कर देंगे, इसको इधर कर देंगे, यानी भी बराबर ऐसा लिख सकते हैं c बट्टा n, ठीक है। चूँकि ये इधर आएगा तो ये दोनों गुना में, हमें भी को एक साइड रखना है तो ये गुना में जो रहेगा इसको इधर लाएंगे तो भागा में आ जाएगा, ठीक है। यानी भी बराबर इतना, या फिर लिख सकते हैं जल में प्रकाश की चाल अर्थात भी, तो जल में प्रकाश की चाल बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल बटा अपवर्तनांक, ठीक है। ऐसा फार्मूला लगा सकते हैं। वैसे हम लोग डायरेक्ट भी ऐसे लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, ऐसे भी डायरेक्ट लगाएंगे तो कोई दिक्कत नहीं। वैसे ये तो जनरली फार्मूला ये सबको याद रहता है, तो यही फार्मूला अपने को लगाना है यहाँ पर। तो ये फार्मूला लगाएंगे तो जल में प्रकाश की चाल आ जाएगा, ठीक है। तो n बराबर होता है c बटा भी, और n का मान दिया हुआ है वन पॉइंट थ्री थ्री और c है तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड, और भी जो है यहाँ पर ये निकालना है तो भी इधर गुण भागा में इधर आएगा तो गुना में, और इसको इधर लेते लेते आते जैसे कि हमने पहले कैलकुलेशन किया था, अर्थात वन पॉइंट थ्री गुना भी हो जाएगा बराबर थ्री गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड हो जाएगा, ठीक है। भी का मान निकालना, भी को इधर रखना है और ये गुना में है जिसको लाएंगे इधर तो भागा में हो जाएगा, तो इधर पहले से है तीन गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकेंड और नीचे आ जाएगा ये वाला वन पॉइंट थ्री थ्री, ठीक। अब इसको अगर हटाएं, ठीक है, तो जब दशमलव को हटाएंगे, दशमलव के दो अंक है तो बाद, तो दशमलव के बाद दो अंक है तो इसलिए यहाँ पर दो शून्य आ जाएगा, तीन पर दो शून्य, वैसे तो इधर आठ शून्य है ही तो इसको तो ऐसे ही रखेंगे, और नीचे आ जाएगा एक सौ तैंतीस, ठीक है, एक सौ तैंतीस आ गया। ये क्या है, जल में प्रकाश की चाल निकालना है, ठीक है। तो अब एक सौ तैंतीस और तीन सौ में अगर हम लोग डिवाइड करें तो अब अगर हम लोग एक सौ तैंतीस और तीन सौ में डिवाइड करें, एक सौ तैंतीस तीन सौ में, तो लगभग जो कितना वैल्यू आएगा वो लिखना है। तो एक सौ तैंतीस से एक बार में तो लगेगा, इसमें दो बार में लग जाएगा, ठीक है, दो बार में आ जाएगा दो सौ छियासठ, एक सौ तैंतीस दूनी दस में से छः जाएगा तो चार बचेगा, नौ में से छः जाएगा तो तीन बचेगा, और यहाँ पे तो दो ही बचेगा, दो में से दो जाएगा कुछ नहीं। दशमलव यहाँ पर देंगे तो एक शून्य आएगा, तो यहाँ पे तीन चार जीरो है, तो दो बार में तो दो सौ छियासठ हो जाता है, तो दो ही बार में लगाएंगे, तीन बार में ज़्यादा हो जाएगा, ठीक है ना, इसलिए।
तीन बार में यहाँ पे नहीं लगेगा, तीन बार में ज़्यादा होगा इसलिए हम लोग दो बार में लगाएंगे। तो ये हो जाएगा फिर से दो सौ छियासठ, दस में से छः जाएगा तो चार और यहाँ पे तीन है, एक देगा इसको तो तेरह, तेरह में से छः जाएगा तो सात बचेगा चौहत्तर। अब यहाँ पे एक शून्य और उतरेगा तो सात सौ चालीस है। एक सौ तैंतीस से अगर हम लोग छः बार में लगाएंगे ना तो छः और छः तिया अठारह, ये ज़्यादा हो जाएगा छः बार में, इसलिए हम लोग पाँच बार में लगाएंगे। तो तीन पच्चे पंद्रह और पाँच तिया पंद्रह, एक सोलह और पाँच इकाई पाँच एक छः, छः सौ पैंसठ आता है। तो टू पॉइंट टू फाइव आता है, इतना हम लोग लेकर चल सकते हैं लगभग में। यहाँ पर देखिए दस में से पाँच जाएगा तो पाँच आएगा और दस में से पाँच जाएगा तो पाँच और तेरह में से छः जाएगा तो सात बजेगा, फिर से पचहत्तर आया ऐसा, फिर से जीरो देंगे, फिर हम लोग उतना बार में लगाएंगे तो ये ऐसा आएगा। तो हम लोग लगभग में यहाँ पर एक अंक यहाँ पे बढ़ा देंगे, जैसे पाँच है तो इसको छः कर देंगे। तो जब इससे और इससे जब डिवाइड करेंगे तो भी बराबर यहाँ पे टू पॉइंट टू फाइव लिखे, या फिर वैसे तो बुक में देखें तो यहाँ पे सिक्स लिखा हुआ है तो इसको सिक्स लिख सकते हैं, हालांकि टू पॉइंट टू फाइव भी लिखेंगे तो भी कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि दशमलव के बाद उतना नहीं लिया जाता है, ठीक है। तो आप टू पॉइंट टू फाइव भी लिखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं। वैसे हमने पहले भी बताया था प्रकाश की चाल जो जल में है, जल में प्रकाश की चाल क्या होता है, तो ऐसे होता था टू। तो हम वैसे यहाँ पे टू पॉइंट टू फाइव ही लिखते हैं, चलेगा। और गुना दस के पावर एट है तो एट मीटर पर सेकेंड ये होगा प्रकाश की चाल जल में। तो आप टू पॉइंट टू सिक्स भी कर ले, कोई दिक्कत नहीं है उससे। तो अतः, अतः पानी में प्रकाश की चाल, पानी में प्रकाश की चाल बराबर टू पॉइंट टू फाइव गुना दस के पावर एट मीटर पर सेकंड, ठीक है, यही होगा इसका आंसर। और हम लोग अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो अब हम लोग सीधा पाँचवा नंबर क्वेश्चन देखते हैं और इसको सॉल्व करते हैं। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, स्क्रीन पे क्वेश्चन शो रहा होगा। तो यहाँ पे बोल रहा है कि यदि हीरे में प्रकाश की चाल निर्वात में प्रकाश की चाल का जीरो पॉइंट फोर टू गुना है, निर्वात में जितना प्रकाश की चाल है उससे जीरो पॉइंट फोर टू गुना है हीरा में प्रकाश की चाल है, तो हीरा का अपवर्तनांक पूछ रहा है। तो हीरा का अपवर्तनांक पूछ रहा है तो आपको पता है फार्मूला, हीरा का जिसका अपवर्तनांक पूछेगा उसका चाल नीचे रहेगा, ठीक है, और जिसके सापेक्ष देखना वो ऊपर रहेगा। तो सबसे पहले तो यहाँ पर जो निर्वात में प्रकाश की चाल है उसको हम लोग मान लेंगे यहाँ पर, ठीक है, ताकि अपने को हीरा में प्रकाश की चाल पता चल जाए। जैसे कि माना यहाँ पे लिख देना है, उसके बाद लिखना है कि निर्वात में, निर्वात में प्रकाश की चाल, निर्वात में प्रकाश की चाल बराबर सी, क्योंकि जनरली हम लोग इसे सी से डिनोट करते हैं, तो यहाँ पे सी मान लेंगे, ठीक है। माना, ये तो माना निर्वात में प्रकाश की चाल सी, चूँकि वो हमें पता नहीं है। तो अगर निर्वात में प्रकाश की चाल सी है तो हीरा में, हीरा में प्रकाश की चाल आपको पता है कितना हो जाएगा, हीरा में प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल, इसका निर्वात में प्रकाश की चाल का 0.42 गुना है, तो इसमें सी का 0.42 गुना है, ठीक है, सी का, तो इससे गुना इतना है, सी का 0.42 गुना है, तो इसमें गुना करेंगे तो 0.42 सी आएगा। यानी निर्वात में प्रकाश की चाल भी पता हो गया और हीरा में प्रकाश की चाल भी पता हो गया। अब जो अपवर्तनांक निकालना किसका, हीरा का, तो आप एन बराबर सी बटे we direct formula लगा सकते हैं या फिर आप हिंदी में अच्छे से लिख सकते हैं। हीरा में हीरा का अपवर्तनांक, हीरा का अपवर्तनांक, ठीक है। तो अगर हम लोग हीरा का अपवर्तनांक देखें, यहाँ पे अपवर्तनांक को एन से सूचित करते हैं या फिर म्यू से सूचित करते हैं, बराबर निर्वात में प्रकाश की चाल बटा हीरा में प्रकाश की चाल आप लिख सकते हैं, या फिर निर्वात में प्रकाश की चाल को सी और हीरा में प्रकाश की चाल को यहाँ पे हम लोग भी से सूचित करते हैं। तो अब क्या हो जाएगा, एन बराबर यहाँ पे अर्थात हीरा में हीरा का अपवर्तनांक बराबर क्या हो जाएगा, सी तो सी ही रहेगा क्योंकि निर्वात में प्रकाश की चाल को हमने सी ही माना है, और जो यहाँ हीरा में प्रकाश की चाल है अर्थात जो भी है तो उसका जो चाल है वो कितना है, zero point four two C, zero point four two C है। अब यहाँ पर देखिए सी से सी खत्म हो जाएगा, तो ऊपर कुछ नहीं तो एक बचेगा, ऊपर कुछ नहीं तो वन, और इधर जीरो पॉइंट फोर टू बचा। अब पॉइंट को हटाना है, यहाँ पे अगर इस पॉइंट को हटाएंगे तो पॉइंट के बाद डबल अंक दिख रहा है अपने को, ठीक है, इसलिए यहाँ पे ऊपर जीरो डबल जीरो बैठ जाएगा, या फिर आप बोले तो सौ से ऊपर गुना कर देंगे तो सौ से एक में गुना होगा तो वो सौ ही रहेगा, इसलिए एन बराबर डायरेक्ट दशमलव को हटाएंगे तो नीचे क्या बचेगा, चूँकि दशमलव के इधर जीरो है तो इधर जीरो का तो वैल्यू नहीं है, ठीक है, क्योंकि अगर ऐसे अगर लिखा हुआ है तो ये सिर्फ बयालीस ही है, तो बस ये बयालीस ही है, जीरो का यहाँ पे वैल्यू नहीं है। तो सिंपल से नीचे बयालीस लिखेंगे और दशमलव हट गया तो ऊपर सौ हो जाएगा। अब बयालीस और सौ में अपने को यहाँ पे भागा कर देना, वही इसका अपवर्तनांक होगा। तो बयालीस दूनी यहाँ पे कितना हो जाएगा, चौरासी, ठीक है, चौरासी को घटाएंगे तो कितना आता है, सोलह, चौरासी छः नब्बे दस सौ होता है। फिर यहाँ पे दशमलव लगाएंगे तो यहाँ पे जीरो आएगा और एक सौ साठ है तो कितना बार में लगेगा, क्योंकि पाँच बार में ये दो सौ हो जाएगा, चार बार में चार सौ सोलह, एक सौ साठ, तीन बार में लगेगा ये, ठीक है, तीन दूनी छः और चार तिया बारह, एक सौ छब्बीस। तो दस में से अगर छः घटाएंगे तो चार बचेगा और यहाँ पे पाँच में से दो जाएगा तो तीन बचेगा, चौंतीस आएगा। फिर लगाना चाहे तो इस प्रकार से लगा सकते हैं टू पॉइंट थ्री। अब ये इस प्रकार से आया, तो अब क्या करेंगे यहाँ पर आगे अगर लगाएंगे तीन सौ चालीस है तो पाँच बार में छः छः चौबीस, दो सौ चालीस हो जाता है, सात चौ अट्ठाईस, दो सौ अस्सी हो जाता है और आठ चौ बत्तीस, तीन सौ बीस होता है। तो आठ बार में ऐसे हम लोग लगा सकते हैं, देखते हैं आठ दूनी सोलह, आठ चौ हाँ बत्तीस, तो तैंतीस, आठ दूनी सोलह का छः बाकी में एक, आठ चौ बत्तीस है, एक तैंतीस, ऐसा आएगा तीन सौ छत्तीस। तो यहाँ पे कितना बचेगा, चार बचेगा। तो ये चार बचेगा। फिर यहाँ पे दशमलव के बाद जीरो देंगे तो यहाँ पे चालीस आता है और चालीस नहीं लगेगा, इसलिए फिर एक शून्य देकर इसको चार सौ करना पड़ेगा और फिर भागा देना पड़ेगा। तो इतना नहीं करना, बस इतना आपको लिख देना जितना आपको दिख रहा है टू पॉइंट थ्री है ना, या फिर आप ऐसा भी लिख सकते हैं इसको टू पॉइंट थ्री फोर दशमलव का वैल्यू है तो ऐसा लिख सकते हैं, या फिर इसको टू पॉइंट थ्री लिख सकते हैं और यहाँ पे एक बढ़ा सकते हैं टू पॉइंट फोर, ठीक है, इस प्रकार से लिख सकते हैं। तो आप यही सही रहेगा। यहाँ पे वैसे आंसर देखें तो टू पॉइंट फोर ही देता है इसका, है ना, टू पॉइंट फोर ही देता है। तो सिंपल से एक यहाँ पे बढ़ा देंगे, या फिर आप ऐसे भी लिखेंगे दो अंक तीन अंक तक तो भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। तो इसमें कन्फ्यूजन नहीं होना। अर्थात एन बराबर क्या आ गया टू पॉइंट फोर, ठीक है, और ये आपका आंसर। अर्थात हीरा में अपवर्तनांक है, हिंदी भी साथ में लेकर चलेंगे तो हीरा का अपवर्तनांक टू पॉइंट फोर हो गया। अब हम लोग सिक्स नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो अब हम लोग यहाँ पर सिक्स नंबर क्वेश्चन को सोल्व करते हैं। इससे पहले हमने फाइव नंबर क्वेश्चन को देखा, ठीक है, तो यहाँ पर सिक्स नंबर क्वेश्चन को देखेंगे और तो यहाँ पर देखिए सिक्स नंबर क्वेश्चन, क्वेश्चन तो स्क्रीन पे शो हो जाएगा। देखिए क्या बोल रहा है सिक्स में कि हवा में आती हुई प्रकाश की एक किरण किसी पारदर्शी पदार्थ पर आपतित होती है, ठीक है, हवा से जो प्रकाश की किरण है वो आ रही है, तो हवा में जाती हुई प्रकाश की किरण एक किसी पारदर्शी पदार्थ से आपतित होती है। तो यहाँ पे समझते हैं कि मान लीजिए एक पारदर्शी पदार्थ है, ठीक है, जो दो माध्यमों को अलग करता है। हवा से जो प्रकाश की किरण है वो इस प्रकार से आ रहा है, ठीक है, ये आया, इसको बोलेंगे आपतित किरण। ये जो किरण आया, किरण किसी पारदर्शी पर आपतित होती है यदि किरण अभिलंब से 45 डिग्री का कोण बनाता है। अगर हम लोग यहाँ पे इस प्रकार से अभिलंब डालें तो ये जो है ना कोण कितना डिग्री का बनाता है, 45 डिग्री का कोण बनाता है। और इसको जाना चाहिए ऐसा, ठीक है, ये सोझा ऐसे जाना चाहिए, तो ये 45 डिग्री है तो ये भी कितना हो जाएगा, 45 डिग्री हो जाएगा टोटल, ठीक है। लेकिन ये 45 डिग्री कोण है, लेकिन ये झुक जाता है 15 डिग्री, अर्थात ये टोटल कोण 45 डिग्री था यहाँ से अगर जाता तो, लेकिन यह 15 डिग्री यहाँ पे झुक गया है, ठीक है, ये 15 डिग्री यहाँ पर झुक गया, यानी टोटल जो 45 डिग्री होना चाहिए अगर ऐसे जाता तो, लेकिन ऐसा नहीं जाता, आपको पता है कि वो अभिलंब की ओर मुड़ जाता है, तो वो कितना मुड़ गया, 45 डिग्री मुड़ गया, यही बोल रहा है आगे। तो आई यहाँ पे पता है अपने को, ये आई है आपतन कोण और अपवर्तन कोण इधर आर होगा जिसको निकालना है। तो जब टोटल ये 45 डिग्री है उसमें से 15 डिग्री झुक गया तो ये वाला कोण का मान ही बताना है, इस वाले कोण का मान अभिलंब के साथ। तो टोटल 45 डिग्री है, तो 45 डिग्री में से अगर 15 डिग्री को घटा देंगे तो कितना बचेगा, पाँच को घटाएंगे चार, तीस डिग्री बचेगा। तो ये 30 डिग्री आएगा आर, आर बराबर होगा तीस डिग्री। तो अपवर्तन कोण भी निकल गया, आपतन कोण भी निकल गया। तो अपने को पता है साइन आई बटा साइन are जो अपवर्तनांक का जो फार्मूला था हमने पहले समझा था, तो वो वाला फार्मूला लगाएंगे, मान पुट करेंगे और वैल्यू आ जाएगा, ठीक है ना। तो यही बोल रहा है इसमें कि यदि किरण अभिलंब से 45 डिग्री का कोण बनाती है और पर्दा, पद, पारदर्शी पदार्थ में प्रवेश करने पर 15 डिग्री से मुड़ जाती है तो पदार्थ का अपवर्तनांक क्या होगा, ये निकालना है। तो सोल्व करना है। सबसे पहले तो अपने को आपतन कोण पता है आई बराबर है 45 डिग्री, आर बराबर निकालना है तो आर कितना होगा, टोटल 45 डिग्री था उसमें से 15 डिग्री झुक गया मतलब घट जाएगा तो बचेगा 30 डिग्री। आर भी पता है, आई भी पता है। अब अपवर्तनांक का फार्मूला, पदार्थ का अपवर्तनांक अर्थात म्यू बराबर फार्मूला लगा सकते हैं साइन आई बटा साइन are, या एन बराबर भी लगा सकते हैं साइन आई बटा साइन are, चूँकि उसी से निकलेगा। तो एन बराबर फार्मूला हो जाएगा साइन आई बटा साइन are, और साइन आई यहाँ पर देखिए 45 डिग्री और आर कितना है 30 डिग्री, तो इसका मान भी पता होना चाहिए। तो साइन का कम से कम मान पता होना चाहिए, जो कि हमें पढ़ना है मैथ में। 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री होता है। जीरो का तो, अ, जीरो का यहाँ पर जीरो होता है, 30 डिग्री का एक बटा दो होता है, इसका एक बटा रूट टू होता है, 45 डिग्री का 60 डिग्री का रूट थ्री बाई टू होता है, 90 का एक होता है। तो इस मान को याद रखना है। तो यहाँ पर एन बराबर अर्थात पदार्थ का अपवर्तनांक भी यहाँ पर हिंदी में भी लिख सकते हैं और म्यू भी यहाँ पर लिख सकते हैं, क्योंकि अपवर्तनांक को म्यू से भी हम लोग सूचित करते हैं। तो साइन आई कितना है, साइन आई, आई है 45 डिग्री, और अगर हम लोग साइन are देखें तो साइन are कितना है, आर है 30 डिग्री, 30 डिग्री आया है आर। अब यहाँ पे सबका मान रखेंगे, साइन 45 डिग्री का मान कितना है one by root two, one by root two बटा साइन 30 डिग्री का अगर मान देखें तो साइन 30 डिग्री का मान एक बटा दो है, एक बटा दो है, ठीक है। इतना आ गया समझ में। अब इसको कैलकुलेशन करना आंसर आएगा। इसको मिटा देते हैं यहाँ पर, ये टेंथ क्लास में पढ़ना है, फर्स्ट मतलब फर्स्ट बार ये त्रिकोणमिति बताया जाता है, तो आप सभी को पता होगा। ये फिगर भी आपको ध्यान में रखना है, इसी से ये चीज़ें समझ में आएगी। उसके बाद क्या है, तो ये आपको पता है ये भागा में है, भागा में है ये, और इसको अगर गुना में चेंज करेंगे, जैसे वन बाई रूट टू है और ये बटा के रूप में मतलब भागा में है एक बटा दो, तो जब इसको हम लोग इस प्रकार से गुना में चेंज करेंगे तो दो ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आ जाएगा। तो सेम वही प्रोसेस रहेगा, एन बराबर ये दो ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आ जाएगा जब इसको गुना में चेंज करेंगे। ये वन बाई रूट था पहले से, ये भागा में है, जब इसको गुना में चेंज करेंगे तो दो ऊपर ठीक है, और एक नीचे आ जाएगा। तो यहाँ पर अगर देखें तो एन बराबर आ जाएगा टू वन जा टू और रूट टू वन जा रूट टू रहेगा, टू रूट टू। अब इसको सॉल्व आगे करना है तो इसको दो तरीका से यहाँ से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। एक तो तरीका है कि ये जो दो है इस दो के बराबर हम लोग root two into root two लिख सकते हैं। चूँकि root two into root two जब होगा तो ये रूट फोर हो जाएगा और रूट फोर का वर्गमूल टू होता है, तो ये टू के बराबर है रूट टू इंटू टू। अगर ज़रूरत हो तो तीन बराबर अब root three into root three ले सकते हैं, चूँकि इसका रूट नाइन होगा और नाइन का थ्री ही होगा वर्गमूल, ये सबको पता है। तो वैसा ही करते हैं, यहाँ पर एन बराबर टू है उसको root two into root two लिख सकते हैं और बटा में नीचे भी रूट टू है, रूट टू से रूट टू ख़त्म तो सिर्फ बचा क्या, रूट टू बचेगा और रूट टू का value one point four one होता है लगभग में, वैसे तो इसका अनंत होता है तो दो अंक तक लिखेंगे इतना, तो आपको वैल्यू भी याद होना चाहिए रूट टू का। वैसे वर्गमूल निकालेंगे तो इतना ही आएगा दो अंक तक, और root three, root five, root seven ये सब का वैल्यू आपको याद रखना है। अब यहाँ से कैलकुलेशन चाहे तो आप अलग तरीके से भी कर सकते हैं, जैसे कि एन बराबर टू रूट टू है तो यहाँ पर आप परिमेयकरण भी कर सकते हैं, जो भी नीचे ऐसा दिखे परिमेय संख्या तो उसी से ऊपर नीचे गुना करना होता है। तो जैसे कि ये टू रूट टू तो है लेकिन ऊपर भी रूट टू से गुना और नीचे भी रूट टू से गुना होगा, यानी इसी वाले से ऊपर और नीचे गुना होगा। तो एन बराबर देखिए ऊपर हो जाएगा टू रूट टू, टू गुना root two, two root two और नीचे रूट टू रूट टू गुना करेंगे तो रूट फोर आएगा और रूट फोर का जो वर्गमूल है वो कितना है, टू आएगा, तो नीचे टू आ जाएगा। टू से टू खत्म, तो यहाँ भी एन बराबर रूट टू ही आया और रूट टू का value one point four one है। अर्थात आता करके आपको लिख देना है पदार्थ का अपवर्तनांक बराबर पदार्थ का अपवर्तनांक बराबर वन पॉइंट फोर वन, ठीक है, ये होगा। अब हम लोग सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो चलिए हम लोग सेवन नंबर क्वेश्चन देखते हैं और सेवन नंबर में क्या बोल रहा है कि एक उत्तल लेंस से, अब देखिए यहाँ पे सबसे पहले आपको लिख लेना है क्योंकि उत्तल लेंस का बात अलग है इसमें, तो हम लोग उत्तल लेंस की बात कर रहे हैं तो इसको लिख लेंगे सबसे पहले उत्तल लेंस में, ठीक है। चूँकि उत्तल लेंस में फोकस उधर होता है प्लस में, अवतल लेंस में माइनस में होता है, तो यहाँ पे लिखना जरूरी है कि ये उत्तल लेंस की बात है ताकि अपने को भी पता चले अच्छा से। तो बोले एक उत्तल लेंस में 30 सेंटीमीटर की दूरी पर रखी एक वस्तु का प्रतिबिंब, पहले तो वस्तु रखा हुआ कितना डिग्री पे है, उत्तल लेंस अगर इधर देखें तो ये उत्तल लेंस है और इधर ही एक अवतल लेंस बनाते हैं, इसको रहने देंगे, ठीक है। ओ देखिए इसका जो है ना इधर, इधर जो है इधर इस साइड ऐसे भी पता है, इस साइड प्लस और इस साइड माइनस होगा, जीरो के इधर माइनस इधर प्लस, इसका भी इधर प्लस इसका माइनस होता है, ठीक है, ये पता है, चिन्ह पर पार्टी हमने पहले ही बताया, तो दर्पण में भी सेम ही था।
तो बोला तीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी एक वस्तु, तो वस्तु या अर्थात यू बराबर कितना होगा इसमें तीस सेंटीमीटर। और तीस सेंटीमीटर मतलब तीस सेंटीमीटर पे एक वस्तु रखा हुआ, वस्तु तो इधर ही रखा होता है ना, इसमें भी वस्तु इधर रहेगा, इसमें भी वस्तु इधर रखा रखा रहेगा, तो इसमें भी वस्तु माइनस में और इधर इसका भी वस्तु माइनस में ही होगा, ठीक है, दोनों का माइनस में ही होता है। तो ये उत्तल लेंस है, इसका भी माइनस में होगा। तो 30 सेंटीमीटर पर वस्तु रखा हुआ है जिसका वास्तविक प्रतिबिंब लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूरी पे बनता है, लेंस से 20 सेंटीमीटर की दूरी पे बनता है। अब इधर प्रतिबिंब नहीं बनता, बोल रहा है वास्तविक प्रतिबिंब, और वास्तविक प्रतिबिंब इधर बनता है, आपको पता है, इधर काल्पनिक बनता है, इसमें काल्पनिक वास्तविक दोनों बनता था। तो वास्तविक बोला है इसका मतलब उधर बनता है प्रतिबिंब, और उधर बनता है तो कैसा रहेगा, प्लस में। वास्तविक मतलब उल्टा भी रहेगा, ऐसा कुछ प्रतिबिंब बनेगा अगर ऐसा वस्तु रखा हुआ है तो। ये तीस सेंटीमीटर पे रखा हुआ है तो ये बीस सेंटीमीटर पे बनता है। तो वास्तविक बोल रहा है मतलब इधर बनेगा उल्टा बनेगा, और इधर बनेगा तो प्लस में बनेगा। तो भी बराबर प्लस में बीस सेंटीमीटर, ठीक है, ये दोनों पता हो गया। अब आगे बोल रहा है दूरी पर बनता है, लेंस की फोकस दूरी निकालना, सिर्फ फोकस दूरी निकालना है। तो फोकस इसका देखिए किधर होता है, फोकस इसका इधर होता है, तो फोकस इसका इधर होता है, इधर किस किस चीज़ में आना चाहिए, प्लस में आना चाहिए। और जबकि इसका फोकस देखिए तो इसका फोकस इधर होता है, इसका कैसा होगा, माइनस में आना चाहिए। तो लेकिन उत्तल लेंस की बात है, देखते हैं प्लस में आएगा फोकस, तो लेंस सूत्र से आएगा। एफ बराबर पूछ रहा है क्या होगा, तो लेंस सूत्र से, लेंस सूत्र से अगर देखें तो वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू. तो वन बटा एफ तो निकालना है, फोकस दूरी निकालना है, ये लेंस सूत्र का फार्मूला होता है। यहाँ पे एफ है, भी है और यू है, तीन चीज़ है। तो यहाँ पे कोई भी दो का मान पता रहेगा तो तीसरा का मान हम लोग निकाल सकते हैं। तो यहाँ पे भी भी पता है, यू भी पता है, तो एफ तो हम लोग आराम से निकाल सकते हैं। तो वन बटा एफ निकालना है, इसको इधर ही रहने देते हैं। वन बटा भी, भी का मान कितना बीस, प्लस में माइनस वन बटा यू, यू का मान कितना है माइनस में तीस है, ठीक है। इसको एक स्टेप और करते हैं, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, या फिर आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं। वन बटा बीस है और ये माइनस माइनस प्लस वन बटा तीस हो गया। तो वन बटा एफ बराबर इस यहाँ पर एलसीएम होगा, बीस तीस का एलसीएम अगर निकाले तो सबसे बड़ा तीस है, तीस से तीस कटेगा लेकिन बीस नहीं कटता, इसलिए तीस से आगे अगर बढ़े तो तीस दूनी साठ होता है, साठ जो है तीस से भी कटता है और बीस से भी कटता है, तो ये एलसीएम होगा इसका साठ। तो बीस तिया साठ, तो तीन इकाई तीन प्लस तीन दूनी छः, अर्थात तीस दूनी साठ होता है, तो दो इंटू वन दो ही रहेगा। अब इसको गुना करेंगे मतलब जोड़ेंगे तो तीन दूनी पाँच, पाँच बटा साठ, इसको काटेंगे तो बारह पच्चीस साठ, ऊपर कुछ नहीं तो वन बटा एफ बराबर वन और नीचे कितना आ गया बारह। अब इसको उल्टा कर देते हैं ताकि एफ का मान आ जाए, तो एफ को अगर उल्टा करेंगे तो एक नीचे एफ ऊपर चला जाएगा, ठीक है। और एक नीचे का वैल्यू नहीं है, एक तो लिखता नहीं है, ये भी बारह ऊपर चला जाएगा, एक नीचे आएगा, तो इसका कोई वैल्यू नहीं। इतना सेंटीमीटर ये प्लस में आया, इसका मतलब इसका फोकस उधर होगा, बस प्लस माइनस चिन्ह यही बताता है कि किधर होगा, कैसा होगा, ठीक है। वैसे दूरी जो होता है वो सिर्फ ऐसा ही प्लस में होता है हमेशा, तो उसको ऐसा ही लिखेंगे प्लस में, माइनस में दूरी नहीं होता ना, वो सिर्फ ये बताता है कि किधर है। तो अतः फोकस दूरी बराबर बारह सेंटीमीटर लिख देना, अतः फोकस दूरी बराबर बारह सेंटीमीटर, बारह सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसका बारह सेंटीमीटर फोकस होगा, ये हो गया। इसी प्रकार से अगर अवतल में भी पूछा जाए तो ऐसे ही बनाएंगे। अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो देखिए आठ नंबर क्वेश्चन में आठ नंबर क्वेश्चन है और यहाँ पर जो है ना उत्तल लेंस नहीं है, यहाँ पर अवतल लेंस है, ठीक है। तो अवतल लेंस की बात बोले, अर्थात ये वाला लेंस है, अवतल लेंस है। तो इसमें बोल रहा है कि अवतल लेंस से तीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी एक वस्तु का प्रतिबिंब, पहले तो वस्तु कितना दूरी पर वस्तु है, अर्थात यू बराबर तीस सेंटीमीटर है। तो तीस सेंटीमीटर वस्तु तो इधर ही रखा है ना इसमें भी, तो वस्तु इधर कैसा होगा, माइनस में होगा। वस्तु चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, ये माइनस में होता है। तो तीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी एक वस्तु का प्रतिबिंब लेंस से बीस सेंटीमीटर की दूरी पर बनता है। प्रतिबिंब कितना बनता है, लेंस से बीस सेंटीमीटर की दूरी पे बनता है, ठीक है। अब देखिए ये अवतल लेंस है, तो अवतल लेंस में आप एक बात ध्यान रखना है कि अगर वस्तु इधर है तो इसका प्रतिबिंब भी इधर ही बनता है, चूँकि इसमें एक ही केस था काल्पनिक और सीधा, इसमें काल्पनिक और वास्तविक दोनों बनता था, तो इधर और इधर दोनों था। लेकिन इसमें सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, अगर आपने प्रतिबिंब निर्माण देखा हो तो पता होगा, इसमें सिर्फ वास्तविक, इसमें सिर्फ काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, यानी कि वो इधर बनता है, दर, दर्पण के इस साइड, इस साइड बोले तो कौन साइड है, ये दायां साइड बनता है, ठीक है। तो इस साइड बनता है और इधर बनेगा जो सीधा बनेगा और काल्पनिक होगा। तो अगर इधर प्रतिबिंब है, इसका वस्तु भी इधर है, तो दोनों माइनस में होगा इसका, ठीक है। तो अवतल में याद रखना है कि प्रतिबिंब भी माइनस में होगा और वस्तु भी माइनस में होगा। तो इसका इस प्रकार से लिखना है माइनस बीस सेंटीमीटर। ये अवतल लेंस से पता चलता है कि इसका प्रतिबिंब भी माइनस में होगा, ठीक है। अब आगे बोल रहा है कि लेंस की फोकस दूरी क्या होगा ये बताना है, तो इसमें भी फोकस बताना है कि क्या होगा। तो वही लेंस सूत्र से अगर हम देखें, या फिर ये नहीं भी लिखेंगे तो भी बना सकते हैं, वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू. वन बटा एफ पूछ रहा है, वन बटा भी का मान है माइनस बीस और माइनस वन बटा यू, यू का माइनस माइनस तीस है। इसको माइनस माइनस प्लस कर लेते हैं तो ये वन बटा माइनस बीस है, माइनस माइनस ये प्लस वन बटा तीस हो गया। अब एलसीएम लेंगे उसी प्रकार से, तो बीस तीस का एलसीएम अभी हमने साठ लिया था, तीस दूनी साठ और बीस तिया साठ, तो बीस तिया साठ तो तीन इकाई तीन, और ये माइनस में तो ये भी माइनस में रहेगा प्लस तीस दूनी साठ तो दो इकाई दो।
अब यहाँ पर ध्यान से देना है, ध्यान कि दो में से तीन को घटाना है, यानी छोटा में से बड़ा को घटाना है, तो ये घटेगा नहीं, लेकिन इसमें अंतर देखें तीन और दो के बीच में अंतर कितना का है, एक का अंतर है, और ये छोटा में से बड़ा को घटाने इसलिए माइनस में आएगा। या फिर ऐसा भी समझ सकते हैं कि इस दोनों में बड़ा ये है और ये माइनस में है तो ये माइनस में आएगा, जो आंसर आएगा वो भी माइनस में आएगा। यानी तीन में से दो को घटाएं एक तो बचा, लेकिन बड़ा वाला माइनस में तो ये भी माइनस में रहेगा और नीचे साठ होगा, ठीक है। अब इसको उल्टा कर देते हैं या फिर तिरछा तिरछी गुना भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो उल्टा करते हैं तो एफ और एक नीचे आ जाएगा, इसका साठ ऊपर और एक नीचे, एक का कोई वैल्यू नहीं, लेकिन ये माइनस में है तो माइनस में आएगा। अब माइनस से ये पता चलता है कि अवतल का फोकस है, अवतल का फोकस है जो कि इधर होगा, माइनस में होगा, लेकिन फोकस दूरी इसका साठ सेंटीमीटर ही लिखना है, ठीक है। फोकस दूरी पूछ रहा था ना, तो अतः फोकस दूरी, फोकस दूरी बराबर साठ सेंटीमीटर होगा, ठीक है। तो ये साठ सेंटीमीटर होगा, सिर्फ माइनस ये बताता है कि इसका फोकस इधर होगा बस। तो अब अगर नाइन नंबर क्वेश्चन को देखें एट के बाद, तो देखिए नाइन से पहले अगर देखें इसमें तीस सेंटीमीटर लिया हुआ है, ठीक है ना। अब अगर इसको पचास सेंटीमीटर करें, यहाँ पे क्वेश्चन में देखिए सोल्यूशन तो पचास सेंटीमीटर से किया हुआ है, लेकिन क्वेश्चन ये तीस सेंटीमीटर दिया हुआ है। अगर ऐसा रहेगा तो ऐसा ही बनेगा, लेकिन अगर इसको पचास कर दे, इसको पचास कर दे तो आ, यू यहाँ पर भी पचास हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर भी पचास हो जाएगा, और यहाँ से थोड़ा सा चेंज होगा इसलिए इसको मिटा देते हैं। और इससे पहले वाला आप नोट डाउन कर सकते हैं, क्योंकि अगर तीस रहेगा तो वो वैसा ही बनेगा, अगर पचास रहेगा तो यहाँ से चेंज होगा। वो क्या होगा, इसका एलसीएम अगर निकाले वन बटा एफ बराबर तो पचास दोनों सौ होता है, सौ ही एलसीएम आएगा, तो बी पच्चीस सौ, तो पाँच इकाई पाँच, ये माइनस में तो ये भी माइनस में, प्लस है तो प्लस, पचास दूनी सौ तो दो इकाई दो। यहाँ पर भी तो चूँकि यहाँ पर देख रहे हैं कि अवतल लेंस है तो फोकस तो माइनस में रहेगा, इसलिए देखिए पाँच और दो का अगर अंतर देखें तो तीन का है, लेकिन बड़ा यहाँ पे पाँच है और ये माइनस में तो ये भी माइनस में आएगा, या फिर छोटा में से बड़ा घटाएंगे तो वो माइनस में ही आएगा, और बटा सौ। इसको उल्टा करें या तिरछा तिरछी गुना करें, बात एक ही है, ऐसे उल्टा कहीं कर देते हैं क्योंकि नीचे एक आएगा, कोई वैल्यू नहीं, सिर्फ एफ बचेगा, और इसको उल्टा करेंगे तो सौ ऊपर और नीचे तीन आएगा, ये माइनस में तो माइनस ऐसा बीच में लिख दिया। अब तीन में तीन से सौ में भागा देंगे तो तैंतीस तिया होता है निन्यानवे, एक बचेगा, फिर दशमलव देंगे तो यहाँ पे दस, तो तीन तिया नौ, फिर एक ही बच रहा है तो फिर जीरो आएगा तो फिर तीन तिया नौ, नौ, फिर एक बचेगा, तो इसी प्रकार से ये तीन तीन आता रहेगा, फिर एक बचेगा एक जीरो आएगा, फिर तीन तिया नौ लगाएंगे, फिर एक बचेगा, तो इसी प्रकार से ये चलता रहेगा, ठीक है, इन्फिनाइट तक। तो इसका आंसर सिंपल से ऐसा लिख सकते हैं तैंतीस पॉइंट थ्री या फिर तैंतीस पॉइंट थ्री फोर या फिर तैंतीस पॉइंट फोर, ऐसा करके हम लोग लगभग में लिख सकते हैं। वैसे बुक में यही दिया हुआ होगा। तो एफ बराबर माइनस में तैंतीस पॉइंट थ्री आया, ठीक है। तो फोकस दूरी इसका क्या होगा, अतः अतः फोकस दूरी बराबर तैंतीस पॉइंट थ्री सेंटीमीटर, लगभग आप लिखना चाहे तो ब्रैकेट में लिख सकते हैं। तो ये होगा हमारा तैंतीस पॉइंट थ्री। ये तो माइनस सिर्फ ये दिख-, दिखाता है कि फोकस किसका है, अवतल का है, इधर है, लेकिन फोकस दूरी तो वही होगा ना, यहाँ से यहाँ कितना है साठ सेंटीमीटर, तैंतीस पॉइंट थ्री सेंटीमीटर लगभग। तो ये हमारा होगा फाइनली। तो ये हो गया। अब नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो यहाँ पर देखिए नाइन नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है, बोला कि किसी पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस, यहाँ पे फोकस दूरी दिया हुआ, सबसे पहले जो जो दिया हुआ है ना उसको हम लोग लिख लेंगे। फोकस दूरी अर्थात एफ बराबर पंद्रह सेंटीमीटर, और आपको पता है ये फोकस किसका है, अवतल लेंस का है। अवतल लेंस में ही बोल रहा है किसी फोकस दूरी वाले अवतल लेंस, पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल लेंस, और इसका फोकस इधर होता है तो ये माइनस में होगा, तो ये माइनस में होगा, ठीक है, माइनस में लिखना है उसको। तो अवतल लेंस की, अवतल लेंस द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है, अर्थात 15 सेंटीमीटर वाले फोकस दूरी वाले अवतल लेंस द्वारा किसी वस्तु का प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर दूरी पर बनता है। वस्तु है जिसका प्रतिबिंब कितना दूरी पर बनता है, 10 सेंटीमीटर पे। अवतल लेंस है चूंकि, तो इसका प्रतिबिंब भी इधर ही बनेगा, काल्पनिक सीधा ही बनता है, बस सिर्फ वही बनता है। तो इधर बनेगा तो इसका प्रतिबिंब भी कैसा होगा, माइनस में होगा। तो वो अवतल में माइनस में, इसका सब कुछ तो माइनस में होता है अवतल लेंस का, है ना, फोकस भी माइनस में, वस्तु भी माइनस में। तो लेंस से वस्तु की दूरी तथा आवर्धन ज्ञात करना है, यानी यू और एम भी ज्ञात करना है, आवर्धन। तो यू ज्ञात करना है, ठीक है, तो फार्मूला वही लगेगा लेंस सूत्र से। तो लेंस सूत्र से अगर देखें तो वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है। वन बटा एफ का मान दिया हुआ माइनस पंद्रह, ठीक, बराबर वन बटा भी, भी का मान भी है माइनस दस, माइनस वन बटा यू, ये तो निकालना ही है। अब जिसको निकालना है, अगर फार्मूला आप चाहे तो और भी तरीका से इसको कर सकते हो, वन बटा यू का भी फार्मूला अलग होता है, बट इस, इसी में से होता है, लेकिन अपने को सिर्फ यही याद रखना है, मान रखना है, और जिसको निकालना है उसको एक तरफ रखना है। लेकिन हमें वन बटा यू, यू का मान निकालना है तो इसको एक तरफ रखेंगे, लेकिन अगर इधर ही छोड़ देंगे तो ये माइनस में है तो दिक्कत हो जाएगा आगे, इसलिए इसको हम लोग क्या करेंगे, ये जो माइनस में दिख रहा है इस पोर्शन को अगर इधर लाएं, बराबर के इस साइड में लाएं, तो माइनस वाला ये प्लस में हो जाता है, पता है, तो इसलिए हम लोग इसको इधर लाएंगे बराबर के इस साइड में, तो ये वन बटा यू इधर आएगा और ये कैसा हो जाएगा प्लस में, और ये जो है इधर है ही, ठीक है, पहले से इधर, ये जो है इधर का इधर ही रहेगा। और इसको हम लोग क्या करेंगे, चूंकि ये माइनस में दिख रहा है सिंगल, तो ये जो माइनस में इधर इसको लाएंगे तो ये वन बटा पंद्रह प्लस में हो जाएगा, और ये तो पहले से ही था माइनस में वन बटा दस, चूँकि ये माइनस लगा हुआ इसको हम लोग ऊपर लिख सकते हैं, तो ये लिख दिया वन बटा दस, यानी वन बटे पंद्रह और माइनस में एक बटा दस।
ये दोनों को एक साथ करेंगे तभी यू का वैल्यू आएगा, क्योंकि ये अचल राशि इसको एक साथ किया, ये चर राशि इसको अलग कर दिया, ठीक है। तो वन बटा यू बराबर पंद्रह दस का एलसीएम जो होगा वो यहाँ पर अगर देखें सबसे बड़ा पंद्रह है तो पंद्रह से पंद्रह कटेगा, दस नहीं, पंद्रह दूनी तीस होता है, जो दस से भी कटेगा पंद्रह से भी कटेगा, तो पंद्रह दूनी तीस तो दो इकाई दो माइनस दस या तीस तो तीन इकाई तीन होगा। तो वन बटा यू बराबर हो जाएगा, दो में से तीन गया तो माइनस में एक बचेगा, ठीक है, और नीचे जो है वो तीस का तीस रहेगा। अब यू का मान निकालना है तो यू बराबर ये तीस ऊपर, चूँकि यू को ऊपर किया एक को नीचे किया, तो इसमें भी तीस को ऊपर करेंगे एक को नीचे करेंगे, तो एक का तो वैल्यू नहीं है नीचे, और ये माइनस में तो माइनस में इतना आएगा यू का। ये माइनस में आया यू यानी वस्तु इसका तो इधर ही होगा, चाहे उत्तल हो चाहे अवतल, माइनस में ही आएगा। तो आता है हमारा जो है ये वस्तु दूरी पता हो गया। अब आवर्धन निकालना है, तो आवर्धन का फॉर्मूला क्या होता है, आवर्धन प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई, लेकिन यहाँ पे प्रतिबिंब की ऊंचाई ना तो वस्तु की ऊंचाई दिया हुआ है। लेकिन एक और फॉर्मूला होता है एम बराबर भी बटा यू होता है, तो भी और यू आपको पता है, तो वही वाला फॉर्मूला लगाएंगे, यानी एम बराबर भी बटा यू. तो भी कितना है यहाँ अगर देखें तो भी है माइनस दस और ये यू कितना है माइनस तीस, तो ये तो कट गया दस तिया तीस, यानी एम बराबर कितना आया यहाँ पर, ऊपर कुछ नहीं तो एक और नीचे तीन बचा, इतना आया एक बटा थ्री। तो इसको अगर बट अथी भागा देंगे इस प्रकार से, तीन में एक से अगर भागा देंगे, मतलब कि एक में तीन से भागा देंगे तो जीरो दशमलव लगाएंगे ताकि एक शून्य यहाँ पे आए। अब लगाएंगे भागा तो तीन तिया नौ होगा, यहाँ पर एक बचेगा, फिर जीरो आएगा, फिर तीन तिया नौ आएगा, ये इस प्रकार से आता रहेगा। तो इसको आप ऐसा भी लिख सकते हैं जैसे हमने बताया अपने तरीके से, जीरो पॉइंट थ्री फोर लिख दे या फिर जीरो पॉइंट थ्री ही लिखेंगे तो भी चलेगा। तो इसका क्या होगा, एम बराबर जीरो पॉइंट थ्री होगा, ठीक है, सेंटीमीटर में ही होगा। आवर्धन ये इतना गुना प्रतिबिंब बनेगा, ऐसा इसका होता है। तो ये आवर्धन भी हो गया और ये वस्तु भी हो गया। तो आप पता करके लिख सकते हैं कि अतः वस्तु दूरी अर्थात यू बराबर कितना सेंटीमीटर है, तीस सेंटीमीटर। और आवर्धन, आवर्धन भी आप लिख ले या एम बराबर कितना है, जीरो पॉइंट थ्री सेंटीमीटर। तो ये इसका आंसर होगा, ठीक है। अब हम लोग नाइन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। तो अब हम लोग अगर ग्यारह नंबर क्वेश्चन को देखें तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन में बोल रहा है, नौ हमने देखा था और दस नंबर अभी क्वेश्चन है, ठीक है। नौ के बाद दस नंबर क्वेश्चन को अगर देखें तो बोल रहा है कि एक उत्तल लेंस जिसकी फोकस दूरी दस सेंटीमीटर है। यहाँ पे लेंस कैसा है, दस नंबर एक उत्तल लेंस है। तो सबसे पहले तो उत्तल लेंस हम लोग यहाँ पर लिख लेते हैं कि उत्तल लेंस में हम लोग बात कर रहे हैं, ठीक है।
बोला एक उत्तल लेंस जिसकी फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर है उससे 15 सेंटीमीटर की दूरी पर एक वस्तु रखी है, प्रतिबिंब की स्थिति और उसकी प्रकृति बताना है। और यदि वस्तु की ऊंचाई दिया हुआ है एक सेंटीमीटर तो प्रतिबिंब के आकार भी बताना है, अर्थात उसकी ऊंचाई भी बताना है। तो फोकस दूरी कितना 10 सेंटीमीटर है, एफ बराबर 10 सेंटीमीटर। पहले लेंस कैसा है, उत्तल लेंस, उत्तल लेंस में फोकस कैसा होता है, प्लस में होता है, ठीक है, प्लस में होता है। तो इतना फोकस है, उससे 15 सेंटीमीटर की दूरी पर एक वस्तु रखा हुआ है, अर्थात वस्तु दूरी यू जो है इसमें कितना है, 15 सेंटीमीटर है। और 15 सेंटीमीटर बोले तो वस्तु इधर भी रहता है, उत्तल लेंस का भी और अवतल लेंस का भी इधर ही रहता है, तो इसका माइनस में होगा, ठीक है उतना। उसके बाद बोल रहा है कि प्रतिबिंब की स्थिति और उसकी प्रकृति बनाना, यानी प्रतिबिंब की स्थिति प्रकृति बताना है, वास्तविक है कि उल्टा है और कितना दूरी पर बना है। और यदि वस्तु की ऊंचाई भी दिया हुआ है तो लिख लेते हैं, वस्तु की ऊंचाई अपने हिसाब से मान सकते हैं, ठीक है, इसलिए हम लोग यहाँ पे, हम यहाँ पे हिंदी में भी लिखा हुआ है, ठीक है। वस्तु की ऊंचाई अर्थात एच वन बराबर एक सेंटीमीटर, एक पॉइंट जीरो है मतलब एक ही सेंटीमीटर हुआ, इतना चीज़ है। तो पहले भी की स्थिति, प्रतिबिंब की स्थिति बताना है, तो लेंस सूत्र से, लेंस सूत्र से वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है। तो वन बटा एफ का मान पता है दस है, बराबर वन बटा भी का तो पूछ ही रहा था माइनस वन बटा यू, और यू कितना माइनस पंद्रह है, तो सब कुछ मान दिया हो, बस यहाँ पे पुट करना है। वन बटा वी का मान निकालना है तो वन बटा वी को एक साइड में रखना है और ये इधर ही रहने देंगे, चूंकि ये प्लस में है तो इधर ही रहने देंगे, इधर लाएंगे तो माइनस में आ जाएगा, इसलिए इसको इधर ही रहने देते हैं। और ये जो इधर दिख रहा है माइनस माइनस, ये जो प्लस होगा, ठीक है, पहले तो एक स्टेप में इसको कर ही देते हैं, वन बटा भी माइनस माइनस प्लस वन बटा पंद्रह। तो अब ये वन बटा भी इधर रहेगा और इधर वन बटा दस पहले से है, ये प्लस में है, इधर आएगा तो वन बटा पंद्रह माइनस में हो गया, और इस साइड में बराबर के वन बटा भी का भी रहेगा, यानी वन बटे जो पंद्रह था यहाँ इधर, उसको हमने इधर कर दिया तो माइनस में हो गया। अब दस और पंद्रह का एलसीएम लेंगे तो तीस होगा, ठीक है, पंद्रह दूनी तीस, दस तिया तीस, तो दस तिया तीस तो तीन दिन तीन इकाई तीन माइनस पंद्रह दूनी तीस तो दो इकाई दो बराबर वन बटा भी। अब तीन में से दो को घटाएंगे तो एक बटा तीस बचेगा, ठीक है, एक बटा तीस बचेगा बराबर वन बटा भी, भी को ऊपर कर देंगे और इसमें तीस को ऊपर कर देंगे, अर्थात भी बराबर तीस सेंटीमीटर, ठीक है, तीस सेंटीमीटर। और ये प्लस में है, प्लस में इसका मतलब किधर, उत्तल लेंस की बात बोल रहा है तो उधर ही प्रतिबिंब बना। अब उधर प्रतिबिंब बना है तो इसका प्रकृति तो यहाँ से पता चल जाएगा कि प्लस में है तो उधर बना, अब उधर बना है इसका मतलब वास्तविक उल्टा बना होगा, तो इसका प्रकृति कैसा होगा, वास्तविक उल्टा, और स्थिति क्या है, तीस सेंटीमीटर पे है, ठीक है, ये तो पता हो गया। अब इसमें पूछ रहा था क्या, ये प्रकृति और स्थिति यहाँ से पता चल जाएगा, लेकिन आगे भी पूछ रहा है वस्तु की ऊंचाई इतना है तो प्रतिबिंब का आकार पूछ रहा है, ठीक है, तो प्रतिबिंब का आकार का फार्मूला क्या होता है इसको समझ ले। तो जैसे कि फार्मूला क्या होता है प्रतिबिंब का आकार, एक फार्मूला हमने बताया था एम बराबर एच टू बटा एच वन बराबर भी बटा यू, अर्थात प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई और भी यू के बराबर होगा। ये एम बराबर दो फार्मूला था, अगर ज़रूरत पड़े तो इसका यूज करना है, तो यहाँ पर भी करना है। देखिए अगर इसको हम लोग लिखे खाली इतना एम बराबर एच टू बटा एच वन, तो इसमें भी दो का मान पता होगा तभी तीसरा का मान पता होगा। तो दो का मान, तीन चीज़ दिया हुआ तो दो का मान पता होगा तो तीसरा का मान पता होगा। तो यहाँ पे सिर्फ देखिए ऊंचाई निकालने के लिए इसका तो पता है वस्तु की ऊंचाई, लेकिन प्रतिबिंब की ऊंचाई नहीं पता है और ना ही एम पता है, तो दो चीज़ नहीं पता है, तो वो तो निकालना पड़ेगा। एक चीज़ एम अपने को निकालना पड़ेगा, और एम किससे निकलेगा, भी और यू से, क्योंकि भी भी पता है अपने को और यू भी पता है। यहाँ पे यू दिया हुआ है और भी अभी निकाला, तो एम भी से हम लोग एम निकाल सकते हैं, और जब एम निकल जाएगा तो फिर प्रतिबिंब की हाइट बता बता सकते हैं। तो चलिए अब, अब एम बराबर जो फार्मूला होता है भी बटा यू, तो भी का मान कितना है तीस है, तो ऊपर हमने तीस रख दिया। यू का मान कितना है, तो यू का मान माइनस में पंद्रह है, तो माइनस में पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, यानी दो आया, माइनस में है तो माइनस में आएगा, अर्थात एम बराबर माइनस दो, सेंटीमीटर में है तो सेंटीमीटर में रहेगा। अब इससे क्या पता चलता है, ये आवर्धन आया मतलब दो है मतलब दुगना बनेगा, वस्तु से दुगना बनेगा प्रतिबिंब, ये हुआ। और माइनस में है मतलब माइनस में है मतलब नीचे बनेगा, उल्टा। अब उल्टा मतलब वास्तविक, तो ये तो वहाँ से भी पता चलता है और यहाँ से भी पता चल जाता है। तो एम बराबर दो आया मतलब दुगना बनेगा, अगर ये एक सेंटीमीटर का है तो प्रतिबिंब दो सेंटीमीटर का होगा। तो अब हम लोग क्या करेंगे, इधर हाइट ऑफ इमेज निकालेंगे। तो एम बराबर फार्मूला होता है एच टू बटा एच वन, आप हिंदी में भी लिख सकते हैं प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई। तो एम का मान अभी हमने निकाला माइनस दो, तो माइनस दो, और एच टू, एच टू तो निकालना है प्रतिबिंब की ऊंचाई, और बटा वस्तु की ऊंचाई पता है, वस्तु की ऊंचाई कितना है, वस्तु की ऊंचाई यहाँ पर दिया होता है एक सेंटीमीटर, तो एक सेंटीमीटर। अब इधर भी कुछ नहीं तो एक, अब तिरछा तिरछी गुना कर देते हैं, ठीक है, या फिर इसको उलट भी देते हो तो एच टू बराबर माइनस दो ही आता, मतलब दो सेंटीमीटर बोले तो, ठीक है, यानी वो एक सेंटीमीटर का था वस्तु की ऊंचाई तो इसमें दो सेंटीमीटर, तिरछा तिरछी गुना भी करते हैं तो एच टू गुना वन एच टू बराबर टू गुना वन टू, और ये माइनस में ये प्लस में, प्लस माइनस माइनस, तो एच टू बराबर माइनस टू सेंटीमीटर, ठीक है। चूँकि ये प्रतिबिंब की ऊंचाई है तो प्रतिबिंब की ऊंचाई माइनस में होगा ना, नीचे बनेगा वास्तविक तो माइनस में ही होगा, वस्तु की ऊंचाई ऊपर रहता है तो वो प्लस में रहेगा, प्रतिबिंब की ऊंचाई नीचे, चूँकि ये उल्टा बन नहीं रहा है, वास्तविक है ही तो उल्टा बनेगा तो माइनस में ही रहेगा, सही बात। तो ये माइनस सिर्फ ये बताता है कि ये उल्टा बना हुआ है, लेकिन इसकी ऊंचाई कितना होगा, दो ही सेंटीमीटर का होगा। तो आता करके लिखना है, दो चीज़ पूछ रहा था, प्रतिबिंब की प्रतिबिंब की स्थिति बराबर कितना सेंटीमीटर पे है, तीस सेंटीमीटर, तो तीस सेंटीमीटर हो गया, ठीक है। प्रतिबिंब की प्रकृति, तो प्रतिबिंब की प्रकृति वास्तविक उल्टा, ये किससे पता चलता है, ये प्लस चिन्ह से ही पता चलता है, प्लस में उधर वास्तविक उल्टा, माइनस होता है इसका मतलब इधर बना, इधर बनता तो काल्पनिक सीधा होता है। उसके बाद हाइट ऑफ इमेज यानी प्रतिबिंब की आकार, प्रतिबिंब की आकार, तो आकार कितना हो जाएगा दो सेंटीमीटर, ठीक है। तो ऐसे लिखना है, चिन्ह नहीं लिखना है, सिर्फ दो सेंटीमीटर उल्टा वास्तविक और तीस सेंटीमीटर, ये आपका आंसर होगा। अब हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब यहाँ पर देखिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन है और इसमें बोल रहा है कि पाँच सेंटीमीटर ऊंची कोई वस्तु है, वस्तु की ऊंचाई दिया पाँच सेंटीमीटर, दस सेंटीमीटर फोकस दूरी के किसी अभिसारी लेंस से पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी जाती है। प्रतिबिंब की स्थिति, आकार और प्रकृति ज्ञात करना है। तो लेंस पहले क्या है, कैसा है, फोकस दूरी किसी अभिसारी लेंस, अभिसारी लेंस किसको बोलते हैं, उत्तल लेंस को बोलते हैं, क्योंकि उत्तल लेंस ये जो अभिसारित कर देते हैं अर्थात एक बिंदु पे मिला देता है। तो अभिसारी लेंस से तत्पर क्या है यहाँ पर, उत्तल लेंस का है। तो अभिसारी लेंस में, अभिसारी मतलब उत्तल लेंस ब्रैकेट में लिख सकते हैं उत्तल लेंस में, ठीक है। अब क्या बोल रहा है इसमें, इसमें बोल रहा है कि पाँच सेंटीमीटर ऊंची कोई वस्तु, यानी वस्तु की ऊंचाई दिया हुआ है अर्थात एच, एच वन, वस्तु की ऊंचाई एच वन बराबर पाँच सेंटीमीटर, ठीक है। पाँच सेंटीमीटर ऊंचाई वाला एक वस्तु है, वस्तु दस सेंटीमीटर फोकस दूरी की अभिसारी लेंस से पच्चीस सेंटीमीटर दूरी पर रखी जाती है, यानी फोकस दूरी इसका कितना है, दस सेंटीमीटर है, फोकस दूरी इसका दस सेंटीमीटर है, ठीक है। और अभिसारी इसका फोकस कैसा होगा, प्लस में होगा, तो ये प्लस में होगा। वस्तु की ऊंचाई इसमें कैसा, वस्तु चाहे इधर इसमें हो चाहे इसमें हो, ऊंचाई इसका प्लस में ही होगा, ऊपर की ओर ही वस्तु रखा जाता है, ठीक है, इतना सही है। तो दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाला अभिसारी लेंस से पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी जाती है, ठीक है। किसी कोई वस्तु है जो दस सेंटीमीटर फोकस दूरी वाला जो ये अभी लेंस है अभिसरित लेंस, उसमें जो वस्तु है कितना दूरी पर रखा जाता है, पच्चीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखी जाती है, अर्थात यू बराबर हो गया पच्चीस सेंटीमीटर, पच्चीस सेंटीमीटर, यानी यहाँ से पच्चीस सेंटीमीटर पे है, तो ये कैसा होगा, माइनस में होगा, क्योंकि इसका वस्तु इधर है, माइनस में होगा। अब इतना हो गया दूरी पर। प्रतिबिंब की स्थिति, आकार तथा प्रकृति ज्ञात करना है। प्रतिबिंब की स्थिति तो ज्ञात हो जाएगा, आकार भी आराम से हो जाएगा, प्रकृति भी आराम से ही हो जाएगा। देखते हैं, ये हो गया। तो पहले तो प्रतिबिंब की स्थिति देखते हैं कितना आता है, तो वो, वो लेंस सूत्र से आ जाएगा और उसी से अपना प्रकृति भी पता चल जाएगा। तो लेंस सूत्र से यहाँ पर देखें वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा you. One बटा एफ कितना है, वन बटा एफ यानी कि एफ का मान दस सेंटीमीटर, तो दस वन बटा भी तो निकालना है, माइनस वन बटा यू, यू कितना है पच्चीस सेंटीमीटर, you की जगह पे पच्चीस, माइनस में तो माइनस में लिखेंगे, ये माइनस माइनस प्लस पहले कर देते हैं। और हमें वन बटा भी का मान निकाला है तो वन बटा भी इधर ही रहेगा और ये माइनस माइनस प्लस वन बटा पच्चीस, ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में, इधर वन बटा दस पहले से था और ये जो प्लस में है इधर आएगा तो वन बटा पच्चीस माइनस में, इधर से बचेगा वन बटा भी, चूँकि इसी का मान निकालना है। अब दस और पच्चीस के एलसीएम ले तो पचास इसका होगा, पचास पच्चीस से पचास भी कटेगा, दस से भी कटेगा, तो दस पचे पचास तो पाँच इकाई पाँच माइनस पच्चीस दूनी पचास तो दो इकाई दो बराबर वन बटा भी, पाँच में से दो को घटाएंगे तो तीन बटा पचास आएगा और बराबर में वन बटा भी है, भी को ऊपर करेंगे तो एक नीचे आ जाएगा बराबर पचास को ऊपर करेंगे तो तीन नीचे आ जाएगा, यानी इसके बराबर में ये या फिर इसको बराबर में ये, बात एक ही है, भी को इधर कर दिया इसको उधर कर दिया, इसको तो ऐसा लिख ही सकते हैं ना उलट के। तो भी बराबर पचास बटा तीन आया, तो ये तो ठीक है, लेकिन भी का अगर पॉइंट में वैल्यू देखें तो भी बराबर तीन से अगर पचास में भागा दे तो तीन सोलह तिया अड़तालीस और बचा दो, तो दशमलव लगाएंगे तो जीरो, तीन छक्का अठारह तो बचा दो, फिर जीरो आएगा तो फिर तीन छक्का अठारह और फिर दो बचेगा, तो इसी प्रकार से ये चलता रहेगा। इसलिए हम लोग क्या लिखेंगे, ये जो आया ना इसको सोलह पॉइंट सिक्स सेवन कर देंगे, या फिर सोलह पॉइंट सिक्स सिक्स भी लिख सकते हैं, या फिर सोलह पॉइंट सिक्स सेवन लिख सकते हैं, तो वो अपना अपना तरीका से लिख सकते हैं। तो अर्थात भी बराबर इसका आ गया सोलह पॉइंट सिक्स सेवन सेंटीमीटर। अब ये प्लस में आया, प्लस का मतलब क्या हुआ, ये उत्तल लेंस की बात है, प्लस में आया इसका मतलब इधर वास्तविक उल्टा है, यहाँ से प्रकृति पता चल जाता है, ठीक है, वो लास्ट में लिख देंगे। अब क्या बोल रहे हैं यहाँ पर, इसको मिटा देते हैं और यहाँ पे बोल रहा है, यहाँ से तो प्रकृति स्थिति पता चल गया इसका। अब बोल रहा है कि आकार भी ज्ञात करना है, आकार ज्ञात करना और इसका आकार दिया हुआ है वस्तु का आकार, जैसे हमने पहले भी बनाया था ना वैसे। तो इसमें देखिए अगर इसको मान निकालना है प्रतिबिंब के आकार की तो एम पता होना चाहिए, एम पता के लिए हमें भी और यू वाला फार्मूला लगाएंगे। तो अब जो फार्मूला है एम बराबर एम बराबर भी बटा यू होता है, और भी का मान कितना है, यहाँ पे पॉइंट वाला नहीं रखेंगे, इसको रखेंगे पचास बटा थ्री, तो भी का मान है पचास बटा तीन और बटा में यू है, यू का मान कितना है, यू का मान ऊपर दिया हुआ माइनस पच्चीस, तो माइनस पच्चीस, इसके नीचे कुछ नहीं तो एक लिख देते हैं क्योंकि ये बटा में है, इसके बटा में ये है मतलब ये भागा में है, इससे पचास बटा थ्री है, उसके भागा में है पच्चीस बटा एक, यानी माइनस में ये है। अगर इसको पचास बटा थ्री है, इसको गुना में चेंज करेंगे तो एक ऊपर चला जाएगा और पच्चीस नीचे चला जाएगा, ये माइनस में रहेगा। उसके बाद कैलकुलेशन करेंगे तो इसको ऐसा करना पड़ेगा, तो m बराबर हो जाएगा, अगर ऐसा दिखे ना चार को तो ये ऊपर वाला से गुना और ये नीचे वाला से गुना भी कर सकते हैं, अर्थात ये इससे गुना और ये इससे गुना, या फिर आपको समझ में आ रहा है तो ठीक है। पचास बटा थ्री है और जब इसको गुना में चेंज करेंगे तो एक ऊपर और पच्चीस नीचे हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको और थोड़ा सा नीचे लिखते हैं, एम बराबर यहाँ पर हो जाएगा एम बराबर पचास बटा तीन है और ये गुना में बदलेगा तो ये एक ऊपर और पच्चीस नीचे, अर्थात एक से ऊपर में गुना पचास से और ये पच्चीस नीचे से गुना, ठीक है। अब ये माइनस में है तो ये माइनस में ही रहेगा, पच्चा पच्चीस दूनी पचास, दो इकाई दो ऊपर और नीचे बचा तीन, ठीक है। और माइनस में था तो ये माइनस में रहेगा, माइनस दो बटा तीन आता है एम बराबर। तो एम का मान नहीं निकाला तो जिसको पॉइंट में रखना, अपने को हाइट निकालना है तो इससे भी पता चल जाएगा, ठीक है। तो अब इधर आते हैं और एम बराबर फार्मूला होता है प्रतिबिंब की ऊंचाई बटा वस्तु की ऊंचाई, मतलब एच टू बटा एच वन। और एम का जो मान है ना, एम का मान माइनस दो बटा थ्री है तो यहाँ पे रख देंगे माइनस दो बटा थ्री बराबर। एच टू कितना है, एच टू तो निकालना है तो एच टू को ऊपर ही रहने देते हैं। और एच वन अपने को पता है कितना है, पाँच सेंटीमीटर है, तो पाँच सेंटीमीटर, ठीक है, पाँच लिख दिया। अब तिरछा तिरछी गुना करें, ठीक है, तो क्या होगा आ, कि ये जो टोटल है इसके नीचे कुछ नहीं तो एक भी रख सकते हैं, या फिर तिरछा तिरछी गुना भी कर दे अगर ऐसे तो भी देखते हैं क्या होगा, पाँच दूनी दस और ये तीन और ये पॉइंट में देगा आंसर, ठीक है, थ्री पॉइंट थ्री ऐसा कुछ। और इसमें अगर गुना भी, अगर ये भागा में है, ऐसा हम लोग समझिए ये भागा में है, सिंपल सी बात है, इधर तो माइनस दो बटा थ्री है ही और ये इधर भागा में इधर आएगा तो गुना में हो जाएगा, तो इधर तो अपने को एच टू पता हो गया ना, इधर सिर्फ एच टू बचेगा, ये भागा में था इधर आ गया गुना में तो इधर सिर्फ एच टू बचा। अब इधर जो कैलकुलेशन करेंगे वही एच टी का वैल्यू आएगा, तो एच टू बराबर हम लोग इतना लिख रहे हैं, ठीक है, यानी इतना बराबर एच टू, तो एच टू बराबर भी तो इतना लिख सकते हैं ना, तो एच टू बराबर इसको गुना कर देते हैं, पाँच दूनी दस और बटा में थ्री, माइनस में तो माइनस में, बस अब क्या करना है, तीन में दस से भागा दे देते हैं तो तीन तिया नौ, एक बचेगा, दशमलव लगाएंगे तो फिर दस, फिर तीन तिया नौ, फिर एक बचेगा, फिर जीरो आएगा, फिर तीन तिया नौ, तो इसी प्रकार से तीन तिया नौ, तीन तिया नौ, तीन तिया नौ ऐसा ही चलता रहेगा। इसलिए थ्री पॉइंट थ्री इसको लिख सकते हैं ना, थ्री पॉइंट थ्री या फिर बढ़ा उड़ा के लिख सकते हैं, हमने बोला था। तो एच टू जो हो जाएगा यहाँ पर थ्री पॉइंट थ्री, माइनस में है ना, माइनस में इतना सेंटीमीटर, सेंटीमीटर यहाँ पे नहीं लिखते हैं चूँकि माइनस है। एच टू बराबर three point three, minus three point three आया, माइनस का मतलब क्या हुआ कि ये नीचे रहेगा, नीचे उल्टा रहेगा, उल्टा मतलब वास्तविक है, तो यहाँ से भी पता चलता है वास्तविक है तो उल्टा रहेगा, उल्टा रहेगा तो माइनस में आना ही चाहिए, ठीक है ना, वो सब हम लोग चिन्ह पार्टी में पढ़ा था। तो अब जो पूछ रहा था वस्तु की स्थिति पूछ रहा था, वस्तु की स्थिति आकार तथा प्रकृति, तो वस्तु की स्थिति से हम लोग यहाँ से लिख सकते हैं वस्तु की स्थिति, अतः वस्तु की स्थिति बराबर, वस्तु की स्थिति, तो वस्तु की स्थिति नहीं, प्रतिबिंब की स्थिति पूछ रहा था, ठीक है, प्रतिबिंब की स्थिति। तो यहाँ पर प्रतिबिंब की स्थिति हो गया कितना सेंटीमीटर है, सोलह पॉइंट सोलह पॉइंट छः सात सेंटीमीटर, ठीक है। फिर प्रतिबिंब की आकार पूछ रहा था, आकार, तो आकार कितना आया, three point three centimetre. Minus सिर्फ ये बताता है कि उल्टा है। और प्रतिबिंब की आकार स्थिति हो गया, प्रकृति कैसा है इसका, तो प्रकृति वो पता है उल्टा है तो वास्तविक होगा, तो वास्तविक उल्टा उल्टा। तो इतना चीज़ बताना था। तो I hope ये कि ये भी क्लियर हो गया होगा। ये था कितना, ग्यारह नंबर था, ठीक है, ये ग्यारह नंबर क्वेश्चन था और ये भी हो गया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अब यहाँ पर देखिए बारह नंबर क्वेश्चन में जो बोल रहा है कि यदि उत्तल लेंस से, देखिए लेंस किसकी लेंस बात बोल रहा है, उत्तल लेंस की बोल रहा है, ठीक है। तो उत्तल लेंस यहाँ पे लिख लेंगे और बोल रहा है उत्तल लेंस से 12 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थित वस्तु, यानी वस्तु दूरी कितना है, यू बराबर 12 सेंटीमीटर, और उत्तल लेंस से वस्तु चाहे उत्तल हो चाहे अवतल हो, इसमें कैसा होता है, माइनस में होता है, 12 सेंटीमीटर पे है। तो जो दिया हुआ सबसे पहले अपने को लिख लेना है, दूर पर स्थित वस्तु का चार गुना वर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है चार गुना वर्धित, यानी एम बराबर कितना हो गया, चार गुना आवर्धित। और कैसा प्रतिबिंब बनता है, काल्पनिक। काल्पनिक बोले तो कैसा, सीधा, और सीधा कैसा होगा, यहाँ पे प्लस में होगा, ठीक है। और अगर उल्टा होता, वास्तविक होता तो माइनस में होता। तो ये बात याद रखना है। काल्पनिक बोल रहा है सीधा तो आवर्धित जो प्रतिबिंब बनेगा चार गुना है तो वो उल्टा होगा, ठीक है, तो उल्टा होगा तो माइनस में। यहाँ पे बोला काल्पनिक सीधा होगा चार गुना, तो ये प्लस में होगा, तो ये भी ध्यान में रखना। तो चार गुना वर्धित काल्पनिक प्रतिबिंब बनता हो तो बताएं कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा और लेंस की फोकस दूरी क्या होगा। प्रतिबिंब बनेगा कहाँ, अर्थात भी, भी की स्थिति बताना है और लेंस की फोकस दूरी भी बताना है। तो दो चीज़ बताना है, फोकस दूरी भी बताना है, ठीक है। तो अभी देखिए फोकस बताने के लिए अपने को भी भी चाहिए, तो भी चाहिए, और भी निकालने के लिए हमें एफ भी चाहिए, ठीक है, तो वो भी बात है। लेकिन हमें यहाँ पर जो एम का मान दिया हुआ है उससे हम लोग यहाँ पर देखिए एम का मान दिया हुआ है, यू का मान पता है, तो इससे हम लोग भी का मान निकाल सकते हैं। जो एम वाला फार्मूला होता है, एम बराबर अर्थात भी बटा यू, जो आवर्धन वाला जो फार्मूला था ना, ये वाला आप सभी को पता है, भी बटा यू, तो उससे हम लोग भी का मान तो निकाल सकते हैं। तो देखिए यू का मान पता है, और m बराबर होता है v बटा यू, ठीक है। तो m का मान पता है कितना, चार गुना, प्लस में तो ऐसे ही रहेगा, और v निकालना है, और u का मान कितना, माइनस में बारह। ये भागा में है, इधर आएगा तो गुना में, यानी चार गुना माइनस में बारह, और इधर भी बचेगा, तो भी बराबर हम लोग इसको ऐसा लिख सकते हैं कि माइनस बारह गुना चार, और गुना करेंगे तो बारह चौ अड़तालीस आएगा, और ये माइनस में है तो माइनस में, ठीक है। तो भी का भी मान आ गया। अब देखिए भी का मान जो है अड़तालीस सेंटीमीटर में है इसका, तो चलिए ये सेंटीमीटर लिख देते हैं यहाँ पे, अड़तालीस सेंटीमीटर है, माइनस में आया है, और ऊपर यू भी माइनस में है, और ये कैसा है, उत्तल लेंस है। चूँकि उत्तल लेंस है और उत्तल लेंस में दोनों प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक और काल्पनिक दोनों बनता है, तो यहाँ पे काल्पनिक की बात बोल रहा है। अब काल्पनिक चार गुना बनता है तो सीधा बनता है, और काल्पनिक बनता है तो ये भी कैसा रहेगा, माइनस में रहेगा प्रतिबिंब, ठीक है। तो यहाँ पे माइनस में आया है, तो यहाँ से तो इसकी स्थिति पता हो गया कितना दूरी पे रहेगा, भी अड़तालीस सेंटीमीटर की दूरी पे रहेगा। और अगर इसकी प्रकृति की बात करें तो काल्पनिक सीधा होगा, जो कि पहले भी बोल रहा है, हालांकि इसमें वो नहीं पूछ रहा है, सिर्फ पूछ रहा है कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, तो कहाँ बनेगा, अड़तालीस सेंटीमीटर पे बनेगा, यहाँ से वो से अड़तालीस सेंटीमीटर यहाँ किधर बनेगा, लेंस के बायां साइड बनेगा, ठीक है। ये बायां साइड नहीं, ये दायां साइड है, बायां साइड है, वो दायां साइड है, तो ये बायां साइड बनेगा। उसके बाद है लेंस की फोकस दूरी क्या होगा, अब भी पता हो गया तो लेंस की फोकस दूरी भी हम लोग पता कर सकते हैं। बस यही दो चीज़ पूछ रहा था कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा और लेंस की फोकस दूरी। तो अब भी पता हो गया तो लेंस सूत्र से, लेंस सूत्र से तो होता है वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है। वन बटा एफ, एफ का मान अभी निकालना है फोकस दूरी, और वन बटा भी हमने अभी निकाला माइनस अड़तालीस और माइनस वन बटा यू है, तो यू का मान कितना है माइनस में बारह। चलिए इसको सोल्व करते हैं, वन बटा एफ पर आ जाएगा। यहाँ पे सबसे पहले वन बटा अड़तालीस है और इसको माइनस माइनस प्लस कर लेते हैं वन बटा बारह, ये सभी को पता है माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस था, ठीक है। इतना वन बटा एफ बराबर वन बटा अड़तालीस प्लस वन बटा बारह, ये माइनस में है तो इसको ध्यान देना, ये तो माइनस माइनस प्लस हो गया। अब वन बटा एफ बराबर देखिए यहाँ पर अड़तालीस बारह का एलसीएम लेंगे तो अड़तालीस ही आएगा, अड़तालीस गुना वन करेंगे तो अड़तालीस आएगा, और मतलब अड़तालीस में अड़तालीस से भागा देंगे तो एक आएगा, तो एक में ऊपर से गुना होगा तो एक ही रहेगा, माइनस में है तो ये माइनस में, चूँकि ये माइनस में अड़तालीस है, फिर प्लस बारह चौ अड़तालीस तो चार गुना वन चार, ठीक है, चार में से एक जाएगा तो तीन बचेगा, तो वन बटा एफ बराबर तीन बटा अड़तालीस हो गया, तो ये तीन से अड़तालीस कट जाएगा, सोलह तीन अड़तालीस, तो ऊपर कुछ नहीं तो एक बचेगा, यानी वन बटा एफ बराबर वन बटा सोलह बचेगा। अब इसको उल्टा कर देंगे तो एफ बराबर हो जाएगा सोलह सेंटीमीटर। फोकस दूरी इसका सोलह सेंटीमीटर है, प्लस में इसका फोकस होता है, सभी को पता है, उधर प्लस में फोकस इसका होता है उत्तल लेंस का। जब इसका फोकस पता हो गया, ठीक है, फोकस अभी पता हो गया। अब इसमें क्या पूछ रहा था, फोकस दूरी हमें पता हो गया, और ये प्रतिबिंब की जो स्थिति है कितना पे बनेगा वो पता हो गया, बस दो ही चीज़ पूछ रहा था इसमें, तो अतः करके लिख देंगे, अतः अतः प्रतिबिंब प्रतिबिंब 48 सेंटीमीटर पर बनेगा, ठीक है, लेंस से 48 सेंटीमीटर पर बनेगा ऐसा लिख सकते हैं। और फोकस दूरी तथा, तथा फोकस दूरी, दूरी 16 सेंटीमीटर होगा, 16 सेंटीमीटर होगा। तो बस इतना लिख देना बस, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो अब हम लोग तेरह नंबर क्वेश्चन की बात करते हैं। तो तेरह नंबर में बोला पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से, फोकस दूरी, उत्तल लेंस की बात बोल रहा है, फोकस दूरी कितना है इसका पंद्रह सेंटीमीटर, स्क्रीन पे शो रहा होगा पंद्रह सेंटीमीटर। इसका फोकस उत्तल लेंस है तो इसका प्लस में होता है, प्लस में ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। उसके बाद बोल रहा है पंद्रह सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले उत्तल लेंस से कितना दूरी पर किसी वस्तु को रखा जाए, अर्थात वस्तु जो दूरी है वो पूछ रहा है कि कितना दूरी पर रखा जाए कि उसका तीन गुना आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त हो, अर्थात एम बराबर, एम बराबर तीन, और ये प्लस में भी हो सकता है और माइनस में। यहाँ पे प्रतिबिंब की जो है ना वो नहीं बताया कि वास्तविक है कि काल्पनिक है, नहीं तो यहाँ पे प्लस माइनस डिसाइड कर सकते हैं। अगर वास्तविक प्रतिबिंब होगा तो वहाँ पे माइनस तीन गुना होगा, और अगर, अ, प्रतिबिंब जो है वो काल्पनिक होगा तो प्लस में होगा। तो यहाँ पे दो केस हो सकता है, क्योंकि यहाँ पे सी बोला तीन गुना आवर्धित प्रतिबिंब, फोकस कैसा है पंद्रह सेंटीमीटर इसका फोकस होगा, और आवर्धित कैसा, अ, कोई ऐसा वस्तु होगा जिसका प्रतिबिंब तीन गुना बनता है, तो वो कैसा बनता है वो, अ, पता नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे दो केस होगा, एक केस होगा जिसमें वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए हम लोग देखेंगे क्या आवर्धित तीन गुना पर होगा, तो उसके अनुसार वस्तु कहाँ पे रहेगा, ठीक है, वास्तविक के लिए, एक बार काल्पनिक के लिए, तो दो केस होगा। तो सबसे पहले क्या है इसमें एम बराबर यहाँ पे प्लस माइनस तीन इसलिए लिखा हुआ है चूँकि यहाँ पे इससे पहले हमने अभी क्वेश्चन किया था ना, उसमें बोल रहा था काल्पनिक सीधा, तो वहाँ पे प्लस लिखा हुआ था, तो यहाँ पे ऐसा नहीं है। तो दो केस है, तो सबसे पहले लिखेंगे वास्तविक प्रतिबिंब के लिए या फिर काल्पनिक प्रतिबिंब के लिए। तो वास्तविक प्रतिबिंब के लिए, तो देखिए वास्तविक प्रतिबिंब के लिए आपको पता है वास्तविक प्रतिबिंब उधर बनेगा उल्टा बनेगा, तो इसका मान कैसा होगा माइनस में होगा, उल्टा बनेगा। तो, तो वास्तविक प्रतिबिंब के लिए m बराबर माइनस तीन होगा, ठीक है। तो हमें f पता है और यहाँ पे सिर्फ f पता है, उसके बाद f पता है तो हमें u भी या कुछ भी एक पता करना होगा, ठीक है। तो v या u कुछ पता कर लेते हैं। जैसे देखिए m बराबर माइनस तीन है, तो माइनस तीन है तो m बराबर फार्मूला होता है v बटा u होता है, ये वास्तविक प्रतिबिंब के लिए। M का मान कितना है माइनस थ्री और v पता नहीं और u ऐसा है। अब u इधर भागा में इधर आएगा तो गुना में हो जाएगा, यानी कि माइनस थ्री यू भी बराबर, ठीक है, या फिर v बराबर इसको लिख सकते हैं माइनस थ्री यू, ठीक है। अब v का भी पता हो गया हमें माइनस थ्री यू, अब इसका मान रखेंगे लेंस सूत्र में, तो देखिए इस प्रकार से m का मान रखा तो हमें यहाँ पे v का वैल्यू आया माइनस थ्री you, और वहाँ पे जो है ना v के जगह पे इसी को रख देंगे और एक u पहले से रहेगा, तो इस प्रकार से अपने को f का मान पता हो जाएगा। देखिए कैसे लेंस सूत्र से अगर देखें, या फिर इसको लिखना हमेशा ज़रूरी नहीं होता है तो भी कोई दिक्कत नहीं लिखने से, वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है। ये हमने वास्तविक प्रतिबिंब के लिए देखा है एक बार, फिर एक बार काल्पनिक प्रतिबिंब के लिए देखेंगे। तो वन बटा एफ बराबर वन बटा भी, तो वन बटा एफ, एफ का मान कितना है पंद्रह सेंटीमीटर, प्लस में इधर पंद्रह सेंटीमीटर है, बराबर वन बटा भी, भी का मान कितना है यहाँ पर, भी का value minus three U, minus three U, minus three U, फिर माइनस यू का यू रहेगा, ठीक है। तो यू यू यहाँ पे है बस, और एफ का मान दिया हुआ है तो यू का मान तो आराम से निकल जाएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर देखिए वन बटा पंद्रह का पंद्रह, इधर एक ही साइड में सब एक, एक ही राशि, थ्री you इधर भी यू इधर भी है, तो थ्री you और यू का अगर एलसीएम लेंगे तो थ्री you ही रहेगा, ठीक है। अब थ्री you से थ्री you में भागा देंगे तो थ्री you से थ्री you में भागा देंगे तो एक बार मिलेगा, चूँकि दोनों सेम है तो एक बार मिलेगा तो एक गुना एक एक ही रहेगा, और ये माइनस में है तो ये भी माइनस में रहेगा, ठीक है। फिर यू इसमें इसमें भागा देंगे तो यू से you cut जाएगा, बचेगा थ्री। जब भागा देंगे ऐसे थ्री you में यू से तो यू से यू खत्म, बचेगा क्या थ्री, तो थ्री बचेगा तो थ्री से ऊपर में गुना होगा, और ये माइनस में है तो माइनस में थ्री हो जाएगा, ठीक है। यू से यू खत्म, थ्री बचा, थ्री गुना वन थ्री, तो वन बटा पंद्रह बराबर माइनस तीन और एक, माइनस तीन और माइनस एक, टोटल में माइनस चार हो जाएगा, और इधर हो जाएगा थ्री you. अब यू का वैल्यू निकालना है, तिरछा तिरछी गुना करेंगे तो थ्री you Guna one three you और पंद्रह गुना चार पंद्रह चौ साठ, लेकिन माइनस में है प्लस में है तो प्लस माइनस माइनस, तो यू बराबर कितना आ जाएगा माइनस साठ बटा तीन, तो काटेंगे तो बीस तिया साठ हो जाता है, तो यू बराबर आ जाएगा बीस, लेकिन ये माइनस में है तो माइनस में आएगा, सेंटीमीटर में ना तो सेंटीमीटर में आएगा। तो अब यहाँ पर ध्यान दें, ये था वास्तविक प्रतिबिंब के लिए, तो वास्तविक प्रतिबिंब के लिए यू कितना आया माइनस बीस, यानी ये तो इधर ही रहेगा बीस, ठीक है। तो ये हो गया, यानी कि क्या बोल रहा था यहाँ पे v का मान माइनस थ्री you आया, तो सिर्फ यहाँ पे बोल रहा था वस्तु कितना दूरी पर रखा जाए कि तीन गुना आवर्धित प्रतिबिंब हो जाए। तो अगर वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो वस्तु 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखा जाएगा, ठीक है, और कितना फोकस रहेगा उसका 15 सेंटीमीटर फोकस वाले उतना लेंस होगा, उसमें वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए 20 सेंटीमीटर की दूरी पर रखेंगे तो तीन गुना आवर्धित प्रतिबिंब प्राप्त होगा, अर्थात तो ये ठीक है, दूरी है 20 सेंटीमीटर पे माइनस में है, तो समझ में आ रहा है माइनस में इसका मतलब आ, वो इधर वस्तु है और उसका प्रतिबिंब उधर बनेगा, वो कैसा रहेगा तीन गुना वर्धित रहेगा। वो वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो ऐसा केस रहेगा हमारे पास कि जब वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करना है तो तीन गुना प्राप्त होगा, तो उसके लिए कितना दूरी पर रखना होगा बीस सेंटीमीटर की दूरी पर रखना होगा, ठीक है। तो यू आ गया बीस सेंटीमीटर, ठीक। उसके बाद तो यू बराबर अर्थात वस्तु दूरी, यहाँ पे लिख देंगे वस्तु दूरी बराबर 20 सेंटीमीटर, 20 सेंटीमीटर। ये वास्तविक प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए हुआ। अब हम लोग इसको मिटाते हैं और इधर ही काल्पनिक प्रतिबिंब वाले देख लेते हैं। अब हम लोग देख लेते हैं काल्पनिक प्रतिबिंब के लिए। तो काल्पनिक प्रतिबिंब के लिए, काल मतलब काल्पनिक प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए, तो काल्पनिक में एम हो जाएगा कितना, प्लस में, ठीक है, एम प्लस में होगा, एम आवर्धित जो भी गुना होगा वो प्लस में होगा, ठीक है, क्योंकि वो सीधा होता है। उसके बाद एम बराबर वैल्यू रखेंगे यहाँ पर भी v बटा यू, तो एम का मान तीन है और v का मान तो अपने को नहीं पता है, v और यू इधर भागा में है, ठीक है, इधर आएगा तो गुना में, यानी v बराबर देखिए थ्री यू हो जाएगा ना, इसी प्रकार से ये भागा में इधर आएगा तो थ्री यू और ये भी को इधर कर दिया, वो तो भी बराबर ऐसे लिख सकते हैं या थ्री यू बराबर भी लिख सकते हैं, वो तो ठीक है। तो भी बराबर थ्री यू आ गया। तो अब लेंस सूत्र से अगर देखें, लेंस सूत्र से तो वन बटा एफ बराबर वन बटा भी माइनस वन बटा यू होता है। वन बटा एफ का मान पता है, एफ का मान वही पंद्रह रहेगा और बराबर वन बटा भी, भी का हो गया थ्री यू और माइनस यहाँ पे वन यू पहले से। तो उसी प्रकार से एलसीएम लेंगे जैसे हमने अभी बनाया थ्री यू का और यू से थ्री यू एलसीएम आएगा इसका, थ्री यू से थ्री यू एक बार में तो एक से ऊपर में गुना होगा तो एक माइनस यू से you cut जाएगा तीन बचेगा, तीन गुना वन तीन, तो वन बटा पंद्रह बराबर एक में से तीन को घटाना, मतलब दोनों के बीच के अंतर देखें तो दो है, बड़ा वाला तीन है जो माइनस में है तो ये माइनस में आएगा, ठीक है, मतलब माइनस दो बचेगा यहाँ पर। अब सबको पता है बड़ा में से अगर छोटा में से बड़ा घटे तो ऐसा होता है। फिर ये थ्री यू, अब तिरछा तिरछी गुना थ्री यू गुना वन तो थ्री यू, पंद्रह गुनी दो तो पंद्रह दूनी तीस, और ये प्लस में ये माइनस में ये प्लस में तो प्लस माइनस माइनस तीन इधर गुना में है तो यू बराबर तीस माइनस में बटा में तीन, तीन दहों को दस, तीन दहों को तीस हो जाता है तो यू बराबर दस माइनस में आएगा चूँकि ये माइनस में था, तो इतना सेंटीमीटर आया, ठीक है। यू बराबर कितना आ गया माइनस दस, तो अतः वस्तु दूरी इसका क्या होगा, वस्तु दूरी बराबर दस सेंटीमीटर, ठीक है। कब, जब काल्पनिक प्रतिबिंब प्राप्त करना हो तो दस सेंटीमीटर के वस्तु प-, दस सेंटीमीटर की दूरी पर वस्तु रखेंगे, उसका फोकस कैसा होगा, पंद्रह सेंटीमीटर ही रहेगा, तो तीन गुना वर्धित प्राप्त होगा काल्पनिक प्रतिबिंब के लिए, और यह वास्तविक प्रतिबिंब के लिए था। ये दो क्वेश्चन था, तो आई होप क्लियर हो गया। तो फ्रेंड्स हम लोग अब चौदह नंबर क्वेश्चन देखते हैं, थोड़ा सा अलग है उससे। बोला कि एक उत्तल लेंस की फोकस दूरी पच्चीस सेंटीमीटर है, लेंस कैसा है, उत्तल लेंस है, तो उत्तल लेंस लिख लेते हैं, उत्तल लेंस है, और इसका फोकस कैसा है, पच्चीस। हमें पता है कि अगर उत्तल लेंस है तो इसका फोकस इधर प्लस इधर माइनस, इसका फोकस इधर होता है तो ये प्लस में होगा, इसका फोकस पच्चीस सेंटीमीटर है, ठीक है। इसका फोकस कैसा होगा, प्लस में होगा, तो ठीक है, पच्चीस सेंटीमीटर। लेंस की शक्ति ज्ञात करना अर्थात पावर, और शक्ति पावर जो फार्मूला था तो वो पता है फार्मूला क्या है, यानी P बराबर जो फार्मूला होता है वन बटा एफ होता है, ठीक है, P बराबर वन बटा एफ। और यहाँ पर जो F है ना वो दिया हुआ पच्चीस सेंटीमीटर, लेकिन अपने को ये फार्मूला जो होता है यहाँ पे F जो यूनिट होता है स्टैंडर्ड फॉर्म में वो मीटर में होता है, तो ये मीटर में होना चाहिए, ये मीटर के लिए ऐसा फार्मूला है P बराबर, जैसे कि देख लीजिए P बराबर वन बटा ये मीटर में होता है तो इसका स्टैंडर्ड फॉर्म मीटर है, मीटर लिखेंगे तो P बराबर हो जाएगा वन, इसको मीटर नीचे इसको ऊपर ले जाएंगे अगर तो ये मीटर इन्वर्स ऐसा हो जाता है, ठीक है। और इसी को बोलते हैं ये वन है और मतलब ऐसा लिख सकते हैं, जैसे वन है ना तो वन को अलग लिख कर देते हैं और गुना वन मीटर ऐसा अलग, इसको ऊपर करेंगे तो ये मीटर का ऐसा हो जाएगा। और इसी को बोलते हैं डी, पी बराबर वन डी इसी को बोलते हैं, वन डी इसी को बोलते हैं, ठीक है, डायोप्टर जिसको बोलते हैं, सही मात्रा डायोप्टर है, ये सही मात्रा की यही होता है इसका, लेकिन इस ये इसके बराबर होता है। अब व्यवहार में इसी का प्रयोग किया जाता है इसलिए हम लोग इसका उपयोग करते हैं। तो ये सेंटीमीटर है ना, इसको मीटर में लाना है हमेशा, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो P बराबर F बराबर ऐसा जो दिया हुआ रहेगा तो अपने को क्या करना है कि इसको सबसे पहले मीटर में चेंज करना है। तो एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, आपको पता है एक मीटर में सौ सेंटीमीटर होता है, सौ सेंटीमीटर होता है। तो इसको क्या करना पड़ेगा, अगर सेंटीमीटर से मीटर में चेंज करना है तो सिंपल से इसमें सौ से भागा देना पड़ेगा। तो क्या होगा, यहाँ पे पच्चीस है, अगर इसको सौ से भागा दे देंगे, पहले ही भागा दे देंगे, बाद में कोई झंझट नहीं, तो ये हो जाएगा मीटर में हो जाएगा, मीटर में, मीटर में। तो अगर सौ से इसमें भागा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, मीटर में हो जाएगा, ठीक है। तो पच्चीस चौ सौ, यानी एफ बराबर क्या हो जाएगा एक, मतलब ऐसा बोले तो काटते नहीं है पूरा, ठीक है, काटते नहीं है। ये पच्चीस बटा सौ है ना, अब सौ है, नीचे दो शून्य है तो दो अंक बाद दशमलव दे सकते हैं, आपको पता है ऐसा नियम, शून्य वाला संख्या में ऐसा नियम पता है। अभी काट के बनाएंगे तो भी वैसा ही बनेगा बनेगा। एक शून्य दो शून्य है तो दो अंक बाद दशमलव, एक अंक दो अंक बाद, एक अंक दो अंक बाद दशमलव देंगे और इधर जीरो देंगे, ठीक है, ताकि अच्छा लगे दिखने में। अब ये हो गया मीटर में, तो अब मान रखते हैं P बराबर वन बटा एफ, या फिर उसका भी फार्मूला बताया हुआ है सेंटीमीटर में रहेगा तो वैसे भी बात वही पड़ेगा। तो P बराबर वन बटा एफ का मान कितना है, जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है, और ये कैसा है, मीटर में है, ठीक। तो P बराबर ये दशमलव को अगर हटाएंगे तो भी बात वही है, दशमलव को हटाएंगे तो दो अंक है तो ऊपर दो शून्य आएगा, यानी सौ, सौ से गुना करेंगे ऊपर तो वही बात है, सौ से गुना करेंगे सौ गुना वन सौ, और नीचे पच्चीस रहेगा, चूँकि पच्चीस के इधर दशमलव हट गया तो जीरो का कोई वैल्यू नहीं, और ये कैसा है, मीटर में है। अब इसको काटे, पच्चीस चौ सौ, तो यहाँ पर देखिए ये चार आया और ये मीटर अभी नीचे है, इसे वन मीटर ऐसी है ना मीटर, ये पच्चीस चौ सौ तो कट गया। अब इसको हम लोग मीटर के ऊपर में लिखेंगे ना तो ऐसा लिखेंगे मीटर इनवर्स, ऐसे माइनस वन पावर में, और इसको क्या बोलते हैं, पी बराबर फोर डी होता है, डी के बराबर होता है। हालांकि डायरेक्ट डी भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, वो डायरेक्ट भी लिखते हैं। तो ये हो गया पी बराबर फोर डी, इसका क्षमता कितना होगा तो फोर डी, ठीक है। तो अतः करके आप लिख सकते हैं, अतः लेंस, लेंस की शक्ति, शक्ति पूछ रहा था, शक्ति बराबर फोर डी, तो यही आपका आंसर होगा। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो अब यहाँ पर देखिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन, पंद्रह नंबर क्वेश्चन बोल रहा है एक अवतल लेंस की शक्ति, लेंस कैसा है, अवतल लेंस है, तो अवतल लेंस है, ठीक है, अवतल लेंस में, हालांकि इसमें लेंस से कोई मतलब नहीं, फार्मूला तो वही लगेगा। अवतल लेंस की शक्ति दिया हुआ है, यानी P, शक्ति का मतलब P, और P बराबर दिया हुआ है माइनस टू डी, ठीक है। और ये देखिए वन डी जो होता है ना, वन डी बराबर होता है वन मीटर माइनस वन, तो ये पता है आपको, इसी के बराबर होता है, ये तो हमें पता ही है जी। उसकी फोकस दूरी क्या होगा, जो, जो पूछ रहा है, फोकस दूरी पूछ रहा है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, P बराबर जो फार्मूला होता है वन बटा एफ होता है। अब डायरेक्टली अगर इसको रखेंगे, डी को इग्नोर करें, चूँकि वो डी के जगह पे हम लोग क्या लिखेंगे, डी के जगह पे मीटर माइनस वन लिख सकते हैं, डी के जगह पे, डी के जगह पे, चूँकि यहाँ पर तो अपने को मीटर में लाना है या सेंटीमीटर में, डी में थोड़ी लाना है। एफ जो आएगा वो मीटर में आएगा, ठीक है, या सेंटीमीटर में लाएंगे, ठीक है। तो ये होता है। अब यहाँ पर देखिए P का जो वैल्यू है P बराबर माइनस टू डी है। अब टू डी के जगह पे मीटर माइनस वन लिख सकते हैं, तो यहाँ पर P के जगह पे वैसे तो जनरली टू लिख देते हैं, चूँकि डी तो लिखना ही है, वो मीटर है, और वन बटा एफ, तो एफ इधर लाएंगे तो टू गुना एफ बराबर वन हो जाएगा, तो एफ का मान निकालना है तो वन बटा टू। अब इसको देखिए एफ बराबर ऐसा अगर हम लोग करें तो भागा देंगे तो ये आ जाएगा, हालांकि ये टू डी में था तो यहाँ पे मीटर में रहेगा ये, तो जीरो पॉइंट फाइव मीटर आएगा इसका। अब अगर इसको सेंटीमीटर में चेंज करें तो सेंटीमीटर में चेंज करने के लिए आपको पता है आ, मीटर है तो इसको सौ से गुना करना पड़ेगा, तो जीरो पॉइंट फाइव गुना सौ करेंगे तो ये सेंटीमीटर में आ जाएगा। और से सौ से गुना करेंगे, दो शून्य दिख रहा है, दो अंक ये दशमलव जो है ना इधर आएगा, तो पाँच एक अंक हुआ, एक जीरो और यहाँ पे देंगे नहीं, दो अंक बाद दशमलव इधर आएगा। ये देखिए एक अंक दो अंक बाद दशमलव आ गया जो इधर था, ठीक, तो ये दो अंक इधर आ गया। अब इधर दशमलव है बाकी इधर जीरो है, तो इसका वैल्यू नहीं है, यानी कि पचास सेंटीमीटर। और ये कैसा है, माइनस में है ना, इधर भी माइनस में माइनस में है, ये भी माइनस में आएगा, तो माइनस में है तो माइनस में आएगा, और ये भी माइनस में आएगा, गुना होकर भी माइनस में आएगा, यानी माइनस पचास सेंटीमीटर ऐसे अगर जनरली बनाए तो।
ठीक है। वैसे अगर अच्छे से समझे तो कैसे बनाना है, P बराबर वन बटा एफ होता है, ठीक है, P बराबर वन बटा एफ, P का वैल्यू कितना माइनस टू डी है, टू डी और वन बटा एफ है। अब माइनस जो टू डी है उसको हम लोग one D one metre minus one के फॉर्म में लिखते हैं, तो टू रहेगा तो टू मीटर माइनस वन के फॉर्म में लिखेंगे, तो इसको वैसे लिख सकते हैं। ये इधर देखिए, इसको माइनस टू और एम के पावर माइनस वन लिखेंगे, क्योंकि यहाँ पे तो मीटर या सेंटीमीटर में लाना है, डी में थोड़ी लाएंगे। ये बराबर वन बटा एफ, एफ को इधर लाएंगे तो minus two metre minus one जो है, मीटर माइनस वन जो है गुना एफ बराबर वन, और एफ का मान निकालना है तो इसको हम लोग इधर लाएंगे, एफ इधर ही रहेगा, वन बटा minus two metre minus one, ठीक है। तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, अगर इसको इसको ये वन टू का अगर हम लोग भागा दें टू में वन से तो जीरो पॉइंट फाइव आएगा, चूँकि जीरो दशमलव देंगे तो दस और दो पचे दस कट जाएगा, तो जीरो पॉइंट फाइव आएगा, ठीक है। माइनस में माइनस है तो माइनस में जीरो पॉइंट फाइव, और ये मीटर में माइनस वन नीचे है, जब इसको ऊपर करेंगे तो ये प्लस में हो जाएगा, ठीक है। ऐसा आपने पढ़ा होगा कि अगर कोई ए है तो इसको हम लोग वन बटा ए के पावर माइनस वन लिख सकते हैं, या फिर कोई एम के पावर माइनस वन है तो उसको वन बटा एम के पावर में प्लस वन लिख सकते हैं, या फिर खाली एम भी लिख सकते हैं इसको अगर प्लस में तो। तो ये हमने नाइन्थ क्लास में ही पढ़ना था और वैसा नहीं है मैथ में पढ़ना बहुत। तो ये तो मीटर में आ गया यहाँ पर भी, ठीक है। तो एफ बराबर इसको सेंटीमीटर में चेंज करना है तो सौ से गुना करेंगे तो ये हो जाएगा सेंटीमीटर में। तो सौ से गुना तो वही दो शून्य से अगर गुना करना है दो शून्य वाली संख्याओं से तो दो अंक दशमलव इधर खिसकेगा, एक अंक पाँच एक अंक जीरो देके खिसकाएंगे तो ऐसा होएगा, ठीक है। माइनस में तो माइनस में रहेगा और ये आ गया सेंटीमीटर। तो इसका फोकस दूरी पूछ रहा था, फोकस दूरी बराबर कितना हो जाएगा, फोकस दूरी बराबर पचास सेंटीमीटर, ठीक है। माइनस में नहीं लिखना है, माइनस जो अवतल लेंस है तो अवतल लेंस का फोकस तो माइनस में ही होता है, इसलिए माइनस में आया, बट फोकस दूरी पचास सेंटीमीटर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए सोलह नंबर जो क्वेश्चन है उसको अच्छे से ध्यान दे। तो बोल रहा है क्या कि एक डॉक्टर चश्मे के लेंस की शक्ति, जो लेंस की शक्ति अर्थात P जो है ना, P बराबर वन पॉइंट फाइव डी है, डायोप्टर वन पॉइंट फाइव डायोप्टर लिखता है, तो उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात करना है, यह लेंस अपसारी है या अभिसारी, अर्थात उत्तल है कि अवतल है वो बताना है, इसका फोकस दूरी भी बताना है। तो ये वन डी है ना, वन डी, तो वन डी है, ठीक है। इसके बराबर में हम लोग लिख सकते हैं क्या, वन डी है ना, one point five metre minus one लिख सकते हैं, सिंपल सी बात है। तो फोकस दूरी भी ज्ञात करना है और बताना है। अगर फोकस प्लस में आ गया, इसका मतलब फोकस प्लस किसका होता है, अवतल लेंस का होता है, और अवतल लेंस अपसारी है तो बोलेंगे अपसारी। अगर फोकस माइनस में आ गया फोकस माइनस में आ गया, इसका मतलब होगा, सॉरी यहाँ पर देखिए उत्तल लेंस का जो फोकस है ना वो होता है प्लस में, तो अगर फोकस प्लस में आ गया इसका मतलब वो अभिसारी लेंस है, अर्थात उत्तल लेंस है। और अगर फोकस प्लस में आ गया, चूँकि इसका फोकस तो इधर होता है, और अगर फोकस, फोकस ये माइनस में आ गया, प्लस में आएगा तब तो वो लेंस होगा, और माइनस में आएगा तो अवतल लेंस है, अर्थात अपसारी लेंस है, चूँकि ये फैलाता है तो ये हम लोग आसानी से समझ सकते हैं। फार्मूला वही है, P बराबर वन बटा एफ है, तो P के जगह पर वन पॉइंट फाइव जो D दिया हुआ उसके जगह पे लिखेंगे one point five metre minus one बराबर वन बटा एफ। एफ इधर लाएंगे तो one point five metre minus one गुना में एफ बराबर वन, तो एफ बराबर हो जाएगा वन बटा one point five metre minus one. ये तो फार्मूला भी डायरेक्ट लगा सकते हैं, जैसे कि एफ का फार्मूला होता है फोकस निकालना तो एफ बराबर होता है वन बटा पी, तो एफ बराबर वन बटा पी की जगह पे क्या लिख सकते हैं, one point five metre minus one, जो कि डी दिया हुआ है उसके जगह पे माइनस वन लिखता लिखना है मीटर माइनस वन। जब ऐसा लिखना है तो एफ बराबर क्या हो जाएगा, देखिए दशमलव हटाएंगे तो ऊपर हो जाएगा दस, चूँकि दशमलव के बाद एक अंक है, और नीचे हो जाएगा पंद्रह मीटर माइनस वन। ठीक, अब इसको चाहे अलग भी लिख सकते हैं, वैसे इसको अगर सोल्व करें तो दो पच्चे दस, तीन पच्चे पंद्रह, तो एफ बराबर ऊपर दो और नीचे तीन मीटर माइनस वन। अब देखिए दो में, दो में कहीं पे भागा देते हैं, तीन में, तीन से दो में, तो तीन छक्का अठारह के लिए पहले तो ये दो है, इसको जीरो पॉइंट देंगे तभी जीरो आएगा, तो तीन छक्का अठारह बचेगा दो, फिर जीरो आएगा तो तीन छक्का अठारह, तीन छक्का अठारह, ऐसा ही तो होता रहेगा ना, इसीलिए जीरो पॉइंट सिक्स सेवन लिख देते हैं। ठीक है, जीरो पॉइंट सिक्स सेवन ऐसा लिख देते हैं, एक बढ़ा दिए इधर, या फिर जीरो पॉइंट सिक्स, अब बताया हुआ बहुत सारे, फिर जीरो पॉइंट सिक्स सिक्स भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हो जाएगा एफ बराबर जीरो पॉइंट, ये तो प्लस में आया ना, प्लस में था तो प्लस में आया जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, और ये मीटर माइनस वन नीचे जो था इसको ऊपर कर देंगे तो ये प्लस में हो जाएगा। ठीक है, इतना मीटर। अब इसको इतना मीटर आया, इसको सेंटीमीटर में चेंज करना है तो एफ बराबर क्या हो जाएगा जीरो पॉइंट सिक्स सेवन गुना सौ सेंटीमीटर। अब जब सौ से गुना करेंगे तो ये दशमलव दो अंक इधर खिसक जाएगा, क्योंकि दो डबल शून्य है, भागा कर दे तो दशमलव इधर खिसकता है, गुना करेंगे तो दशमलव उधर खिसकता है। ठीक है, तो ये दो अंक इधर हो जाएगा अर्थात सड़सठ, छः एक अंक हुआ, सात दूसरा अंक हुआ, इधर खिसकेगा, और इधर जीरो का कोई वैल्यू नहीं है, दशमलव का कोई वैल्यू नहीं, इतना सेंटीमीटर आ गया सड़सठ सेंटीमीटर। और ये प्लस में आया तो प्लस चिन्ह क्या बताता है कि ये प्लस चिन्ह बताता है कि ये वाला लेंस है, इधर फोकस है इसका। तो अतः, अतः कैसा लेंस होगा, क्या क्या पूछ रहा था इसमें, आ, या लेंस अब सारी या सर फोकस दूरी पहले, तो फोकस दूरी अतः फोकस दूरी, फोकस दूरी बराबर सड़सठ सेंटीमीटर सेंटीमीटर तथा अतः बराबर सड़सठ मीटर तथा लेंस अभिसारी, कैसा लेंस है, ये तो प्लस में आया ना, प्लस में आया तो ये हुआ अभिसारी, हाँ, तथा लेंस अभिसारी है, ठीक है। वो आप डिटेल में भी लिख सकते हैं। प्लस चिन्ह, प्लस चिन्ह यह बताता है कि लेंस अभिसारी है, ऐसे बता सकते हैं, क्योंकि प्लस है ना, इसी से पता चलता है कि वो अभिसारी। तो इतना आप लोग कर सकते हैं आराम से, या फिर इसको सोल्व करते तो वैसे ही आता। इसको अगर सोल्व करें इधर तो एफ बराबर वन बटा फाइव, वन पॉइंट फाइव मीटर है, दशमलव को हटाते तो ऊपर दस और इधर पंद्रह, और इसको देखिए मीटर को अगर अलग लिखना चाहे तो वन मीटर माइनस वन के रूप में ऐसा लिख देते हैं, बात अच्छे समझ में इसलिए। तो इसको अगर सॉल्व करें, इसको इसको अभी हमने सॉल्व किया, दस पंद्रह को ऐसे ही सॉल्व किया, ऊपर दो पच्चीस दस, तीन पच्चीस पंद्रह, दो बट्टे तीन गुना वन मीटर माइनस वन, ठीक। तो दो तीन का अगर हमने अभी भागा दिया तो कितना है, जीरो पॉइंट जीरो पॉइंट सड़सठ, और ये इसको ऊपर कर देंगे तो ये प्लस में हो जाएगा मीटर, ठीक है। अब इसको सेंटीमीटर में बदलना है, सौ से गुना करेंगे तो हो जाएगा सेंटीमीटर, तो सौ से गुना होने के बाद कितना हो जाएगा, सड़सठ सेंटीमीटर। तो यहाँ से भी तो वही बात है ना, तो आप ऐसे बना सकते हैं। तो आप देखिए इसमें लास्ट जो है सत्रह नंबर क्वेश्चन है, उसको देखते हैं। तो यहाँ पे बोल रहा है कि एक उत्तल लेंस किसी सुई का, सबसे पहले उत्तल लेंस है तो उत्तल लेंस की बात बोलते हैं, ठीक है, उत्तल लेंस है, प्रतिबिंब निर्माण आपको पता है ना। एक उत्तल लेंस किसी सुई का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब, ठीक है, वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब लेंस से पचास सेंटीमीटर की दूरी पे बनता है। सुई का वास्तविक और उल्टा प्रतिबिंब पचास सेंटीमीटर की दूरी पे बनता है, अर्थात भी यहाँ पर दिया हुआ है, भी बराबर कितना है, पचास सेंटीमीटर है, ठीक है। तो भी जो बनता है वास्तविक और उल्टा की बात बोल रहा है यहाँ पर ना, तो वास्तविक और उल्टा बनता है, पचास सेंटीमीटर दूरी पे बनता है वास्तविक और उल्टा। तो यहाँ पर देखिए एक उत्तल लेंस हमने बनाया, ये ओ है, तो जो वास्तविक उल्टा बनता है वो इधर बनता है प्लस में, तो ये प्लस होगा, सिंपल सी बात है, प्लस होगा, ठीक है। और आगे क्या बोल रहा है, बनता है यदि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर हो, ठीक है, वस्तु आकार, वस्तु का आकार और प्रतिबिंब का आकार, अर्थात एच टू बराबर एच वन हम लोग लिख सकते हैं, या फिर वस्तु का आकार और एच टू बराबर एच वन ही लिखते हैं, या एच वन बराबर एच टू, बात एक ही है, ठीक है। हिंदी में लिख सकते हैं प्रतिबिंब की आकार तथा वस्तु की आकार दोनों बराबर है, ठीक है। प्रतिबिंब वस्तु के आकार के बराबर हो तो सुई की लेंस से दूरी क्या, लेंस की शक्ति ज्ञात करना है, ठीक है। सुई, सुई जो है यहाँ पर मान लीजिए सुई है, इसका लेंस की दूरी ज्ञात करना है, इसका प्रतिबिंब इधर बनता है, कैसा बनता है, उल्टा। अगर ये ऐसा है, ऐसा मतलब ऐसा रख देते हैं तो वो ऐसा बनेगा इधर, और कैसा बनता है वो तो दूरी बराबर है, तो सुई की लेंस की से दूरी क्या है, लेंस की शक्ति भी ज्ञात करना है, ठीक है। इसमें क्या क्या है, सबसे पहले यदि प्रतिबिंब का आकार वस्तु के आकार के बराबर है, तो आपको पता है लेंस में हमारा एक केस था जिसमें वस्तु की आकार और प्रतिबिंब के आकार बराबर होता था। कब? जब ये टू एफ वन पे है रखा हुआ वस्तु तो उसका टू एफ टू पे बनता था, ठीक है, अर्थात वक्रता केंद्र वाला जो सीन था दर्पण में वही वाला है इसमें, तब ये बनता था। तो यहाँ से अगर प्रतिबिंब की दूरी जितना है उतना ही यहाँ से उसका भी दूरी होगा, क्योंकि वो भी वक्रता केंद्र है उस लेंस का, ये भी उस, उसके लेंस का है। और यहाँ पे सभी सेम रहता है, सब कुछ सेम रहता है। ऐसे हो सकता है अलग-अलग वक्रता केंद्र, लेकिन यहाँ पे सेम रहता है, ठीक है। ये जो हम लोग पढ़ रहे हैं वो वहाँ पे सेम ही रहेगा। तो ये इसकी दूरी और इसकी दूरी सेम रहता है। अगर ये 50 सेंटीमीटर पे वस्तु है तो ये 50 सेंटीमीटर पे होगा, अगर 50 सेंटीमीटर पे प्रतिबिंब है तो ये भी 50 सेंटीमीटर पे होगा। और सबसे मेन बात है कि यहाँ पे बोल रहे हैं आकार दोनों का सेम है, एच टू और एच वन दोनों का सेम है। तो यहाँ पर देखिए एम बराबर जो एच टू बटा एच वन होता है प्रतिबिंब की ऊंचाई, वो भी बटा यू के भी बराबर होता है, ठीक है। और यहाँ पे बोल रहा है क्या, ये दोनों तो सेम है, तो अगर एम बराबर अगर हम यहाँ पे देखें एच टू बटा एच वन होता है, तो एच टू और बटा में अगर एच वन के जगह पे एच वन चूँकि एच टू के बराबर है तो इसके जगह पे हम लोग एच टू भी लिख दें, तो ये तो कटने के बाद एम बराबर एक आ जाता है। और जब एम का मान एक आ जाता है तो बताइए एम बराबर एक और फार्मूला होता है भी बटा यू, और अगर यहाँ पे एक हम लोग मान रखें तो भी बटा यू, यू इधर भागा में इधर आएगा तो गुना में, और एक में यू से गुना होगा तो यू ही रहेगा और इधर भी, यानी यू बराबर भी आ गया, अर्थात वस्तु दूरी और प्रतिबिंब दोनों सेम होगा। अतः यहाँ पर देखिए जब भी बराबर आपको दिया हुआ पचास तो यू बराबर भी होगा पचास, ठीक है, होगा पचास, सिंपल सी बात है, दोनों बराबर आ गया तो पचास होगा। अब देखिए पचास होगा, कैसा लेंस है, उत्तल लेंस है, वस्तु इधर रहेगा और इधर इधर रहेगा ना वस्तु, तो लेकिन ये आ, कैसा होगा, माइनस में आएगा, सिंपल सी बात है, दोनों बराबर रहेंगे, दोनों की दूरी सेम रहेगा, लेकिन यहाँ पे जो उत्तल लेंस है, उत्तल लेंस में अगर वस्तु दूरी की बात करें तो कैसा होगा, माइनस में होगा। तो ये आपको याद रखना, हालांकि दूरी सेम रहेगा। और जब ये निकल गया, ठीक है, तो अभी क्या पूछ रहा था हमसे, यहाँ पर पूछ रहा था कि लेंस की फोकस दूरी, सुई लेंस से दूरी ज्ञात करना है, सुई लेंस से दूरी, तो वो हो जाएगा कितना, पचास सेंटीमीटर के दूरी पे होगा सुई से लेंस की दूरी, क्योंकि प्रतिबिंब दूरी पचास सेंटीमीटर, तो वो भी तो वस्तु दूरी भी उतना ही, तो लेंस से सुई की दूरी पचास सेंटीमीटर होगा। और अब ज्ञात करना है पावर, पावर ज्ञात करने के लिए देखिए भी पता है, यू पता है, लेकिन एफ नहीं पता, बिना एफ का पावर कैसे होगा, तो उसके लिए हम लोग लेंस सूत्र लगाएंगे। लेंस सूत्र से, लेंस सूत्र से वन बटा एफ बराबर होता है वन बटा भी माइनस वन बटा यू, तो वन बटा एफ निकालना है और वन बटा भी का मान कितना है, भी का मान ऊपर पचास है और माइनस वन बटा यू का मान भी कितना है, माइनस पचास है, तो ये माइनस पचास और माइनस पचास को इसको एक साथ यहाँ पे प्लस कर देते हैं, आप लोग समझ लेना। उसके बाद यहाँ पे वन बटा एफ बराबर पचास पचास कैल्शियम पचास, नीचे सेम तो ऊपर भी सेम ही एक एक उतार देंगे, ठीक है। तो वन बटा एफ बराबर दो बटा पचास, पचास तो पच्चीस से कट जाएगा, पच्चीस दूनी पचास, तो वन बटा एफ बराबर एक बटा पच्चीस आया। उल्टा कर देंगे दोनों को तो एफ बराबर पच्चीस सेंटीमीटर। ये फोकस आया कैसा, यहाँ पे फोकस इसका प्लस में आया तो इसका फोकस प्लस में ही होता है, ठीक है। आया जो पच्चीस सेंटीमीटर आया। अब निकालना है पावर, तो पावर निकालने के लिए इसको मीटर में चेंज कर देते हैं ताकि ताकि कोई दिक्कत ना हो। अब ये सेंटीमीटर में है, अगर इसको मीटर में चेंज करना है ना तो सिंपल सा क्या करेंगे, सौ से भागा, तो पच्चीस है, सौ से भागा करेंगे तो ये मीटर में हो जाएगा। डबल शून्य है तो दो अंक इधर कर देंगे ऐसा, दो डबल शून्य तो दशमलव इधर खिसकता है, गुना करते तो दशमलव उधर खिसकता है। दो शून्य है ना तो एक अंक दो अंक बाद दशमलव, यानी एक अंक ये पाँच हुआ, फिर दो दो अंक हुआ, इसके बाद दशमलव देंगे, यानी zero point two five metre आएगा, इतना मीटर आएगा एफ। तो इसका पावर निकाल सकते हैं, तो आप पी बराबर, अब पी बराबर होता है वन बटा एफ, ठीक है। तो पी बराबर वन बटा एफ, एफ का मान कितना, zero point five, zero point two five metre, zero point two five metre है। देखिए ये मीटर अभी प्लस में है, ठीक है, अभी ऊपर जाएगा ना तो वो माइनस में होगा, और उसके जगह पे डी लिखेंगे पावर। तो यहाँ पर देखिए पी बराबर दशमलव को हटाएंगे, दशमलव के बाद दो अंक है तो ऊपर ऐसा हो जाएगा, दो, दो अंक है तो दो शून्य ऊपर आ गया, यानी सौ से गुना ऊपर करेंगे, एक गुना सौ सौ रहेगा, नीचे सिर्फ पच्चीस बचेगा और ये मीटर है, ठीक है, पच्चीस चौ सौ, ठीक। देखिए पी बराबर चार आया, लेकिन ये नीचे है, इसको ऊपर करेंगे तो ये माइनस में होएगा, चार मीटर माइनस वन। अभी हमने बताया ना ये वन बटा मीटर है, तो इसको मीटर में बदलेगा तो मीटर माइनस वन हो जाएगा, ठीक। तो ये मीटर माइनस वन हो गया, इसके बराबर लिख सकते हैं पी बराबर फोर डी। और ये आया किस चीज़ में, प्लस में है, प्लस में है। तो जिसका फोकस प्लस में होता है ना उसका पावर भी प्लस में होता है, ये भी आपको ध्यान में रखना है। तो ये फोर डी आ गया, आप अत्ता करके लिख सकते हैं। और हालांकि इसका सेंटीमीटर में वाला फार्मूला आपको बताया हुआ है, कैसे फार्मूला था, अगर ये मान सेंटीमीटर में ही रखते तो आपको बताया हुआ फार्मूला एक ऐसा है, पी बराबर सौ बटा एफ, ऐसा बताया हुआ। चूँकि ऐसा ही होगा, बस वैसे ही बनाएंगे तो भी सेम ही है, चूँकि इसमें पहले ही सौ ऊपर आ चुका है जो बाद में आना चाहिए था। तो ऐसा सेंटीमीटर के लिए तो पी बराबर सौ और सेंटीमीटर में कितना है, पच्चीस सेंटीमीटर, तो इधर पच्चीस रखेंगे सेंटीमीटर, ठीक, ऐसा। तो ये हुआ सेंटीमीटर वाला फार्मूला। ऐसा पच्चीस चौ सौ करेंगे तो ये, हालांकि ये तो अब मीटर में हो गया ना, इसको सेंटीमीटर वाला फार्मूला जैसे मान रखेंगे तो ऐसे रखेंगे तो ये मीटर में रहेगा, चूँकि ये चेंज किया हुआ है, सौ फार्मूला ऊपर लग गया तो ये मीटर में हो गया। ऐसा पच्चीस चौ सौ काटेंगे तो बात वही है, डायरेक्टली ऐसा फार्मूला लगा सकते हो, ये मीटर में हो जाएगा। जब सेंटीमीटर में मान दिया हुआ हो तब, लेकिन चेंज भी करेंगे तो वही आ जाता है जैसे कि हमने अभी देखा। तो फ्रेंड्स हमने यहाँ पर देखिए जो पूछ रहा था सत्रह नंबर क्वेश्चन में, यहाँ पे पूछ रहा था सिर्फ कि लेंस से सुई की कितना दूरी है ये पूछ रहा था, और लेंस की शक्ति पूछ रहा था बस। तो यहाँ से देखिए सुई की जो दूरी है ना ये तो पता चल गया, यानी वस्तु जो था कहाँ पे था वो पचास सेंटीमीटर की दूरी पे लेंस से, और इसका जो क्षमता पूछ रहा था वो यहाँ पे पता हो गया। तो बस यहाँ पे लिख देना अतः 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 लेंस से सुई की दूरी, लेंस से सुई की दूरी बराबर पचास सेंटीमीटर, ठीक है, माइनस तो नहीं लिखना है यहाँ पर। और उसके बाद क्षमता पूछ रहा था, तो लेंस की क्षमता, लेंस की क्षमता बोले या फिर शक्ति बोले, क्षमता बराबर कितना, फोर डी, ठीक है, ये आया था फोर डी। तो ये हो गया हमारा। और अब हम लोग एक क्वेश्चन और देखते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है, और ये इस बुक में नहीं है, शायद वो नया बुक में हो या फिर पुराना बुक में हो, लेकिन वो Bharti Bhawan का क्वेश्चन है। तो यहाँ पर देखिए क्वेश्चन बोल रहा है कि प्रकाश की एक किरण, ये एक्चुअली में Bharti Bhawan का ही क्वेश्चन है, बट ये नया बुक में नहीं है, मतलब पुराना या नया बुक में ही होगा, लेकिन ये Bharti Bhawan का क्वेश्चन है। बोला कि प्रकाश की एक किरण हवा से हीरा में प्रवेश करती है। मान लीजिए ये अपवर्तक सतह है जो दोनों माध्यम को अलग करते हैं, ये हवा से आता है इस प्रकार से, और ये हवा है और ये हीरा है, ठीक है, माध्यम। तो ये जो है ना इस प्रकार से प्रवेश करते हैं, इसको जाना चाहिए वैसा, ये तो सबको पता है। तो हवा से हीरा में प्रवेश करता है, हीरा में प्रवेश करती है। यदि हीरा का अपवर्तनांक दिया हुआ है, जिसमें प्रवेश करता है उसी का अपवर्तनांक देखना होता है, तो इसी का अपवर्तनांक दिया हुआ है, इसका अपवर्तनांक दिया हुआ है टू पॉइंट फोर टू हो, तो हीरा में प्रवेश करने पर प्रकाश की चाल कितने प्रतिशत से कम हो जाती है। आपको पता है अगर विरल से सघन में जाएगा तो प्रकाश कम हो जाएगा, तो वो कितना कम हो जाता है वो दिखाना है। तो चलिए इसको सोल्व करते हैं। तो सबसे पहले हवा में प्रकाश की चाल को अपने को यहाँ पे मान लेना है, और हीरा का अपवर्तनांक दिया हुआ है उससे इसमें प्रकाश की चाल पता चल जाएगा। अभी देखिए कैसे होगा। तो सबसे पहले यहाँ पे लिखेंगे माना हवा में प्रकाश चाल बराबर सी, ठीक है, जनरली हम लोग इसको सी से ही मानेंगे। और हीरा का अपवर्तनांक यहाँ पे दिया हुआ है, हीरा का अपवर्तनांक बोले तो एन, एन दिया हुआ है टू पॉइंट फोर टू, ठीक है, टू पॉइंट फोर टू दिया हुआ है। तो हीरा में जो प्रकाश की चाल पहले पता करना, उसके बाद देखेंगे कि कितना कम है उससे। इसका है सी और हीरा का अपवर्तनांक दिया हुआ है, तो फिर फार्मूला होता है एन बराबर सी बट्टा भी।
ठीक है। एन का मान दिया हुआ है टू पॉइंट फोर टू और सी का मान तो यहाँ पे सी ही रहेगा, हवा में प्रकाश की चाल का हमने सी ही माना है, और भी का पता नहीं, इसको तो निकालना ही है। तो यहाँ पर देखिए अगर भी का मान अपने को निकालना है, चूँकि भी हीरा में प्रकाश की चाल पता चलेगा तो ही कुछ आगे कैलकुलेशन कर पाएंगे। जैसे भी का मान यहाँ पे निकालना है तो क्या करेंगे, भी को एक साइड रखना है, पहले तो इसको इधर लाते हैं, तो ये हो गया टू पॉइंट फोर टू गुना भी बराबर सी। अब भी को एक साइड रखना है इसलिए भी को इधर ही रहने देंगे, और ये सी जो है ना, सी इधर ही रहेगा, और ये जो गुना में टू पॉइंट फोर टू इधर आएगा तो भाग में। हालांकि डायरेक्ट फार्मूला भी लगा सकते हैं, भी बराबर सी बटा एन, तो भी ऐसा ही आएगा, ठीक है, वैसे ठीक है, दोनों ए, एक ही बात है। अब यहाँ पे ये हो गया। अब यहाँ पे देखिए अगर दशमलव को हटाएंगे तो दशमलव के बाद दो अंक दिख रहा है, तो ऊपर दो शून्य से गुना होगा, दो शून्य वाले संख्या से, जैसे सौ से गुना होगा अगर यहाँ पर दो अंक है तो। तो भी बराबर सी इंटू ऊपर में हो जाएगा सौ, चूँकि दशमलव को हटा देंगे, अब नीचे में बच गया दो सौ बयालीस। सी को अभी ऐसे रहने देंगे और सौ और बयालीस को मैं भागा देंगे, चूँकि सौ में दो सौ बयालीस से भागा देना है तो अपने को यहाँ पे भागा देना होगा। तो क्या होगा यहाँ पर देखिए, इधर इस साइड में अगर देखें तो दो सौ बयालीस है, इसमें सौ से भागा देना है, तो सौ से भागा देना तो भागा तो लगेगा नहीं, चूँकि सौ कम है, दो सौ बयालीस ज़्यादा है, इसलिए हम लोग जीरो दशमलव देंगे क्योंकि यहाँ पे जीरो बैठाना है। अब ये एक हज़ार हो गया, अब दो सौ बयालीस से कितना बार में लगाएंगे तो एक हज़ार से कम आए, ठीक है, तो चार बार में ही लगेगा चूँकि पाँच बार में ज़्यादा हो जाएगा। तो चार बार में देखें तो चार दूनी आठ, चार चौ सोलह, चार दूनी आठ एक नौ। अगर इसको घटाएंगे तो दस में से आठ जाएगा तो दो बचेगा, दस और नौ में से छः जाएगा तो तीन, या नौ में से नौ कुछ नहीं, इधर कुछ नहीं बचेगा, सिर्फ बत्तीस बचेगा, ठीक है। फिर दशमलव है यहाँ पे, तो उसके बदले में फिर यहाँ पे जीरो आएगा तीन सौ बीस। तो ये दो सौ बयालीस से कितना बार में लगेगा, दो बार में तो चार सौ कुछ हो जाएगा, ज़्यादा हो जाएगा, इसलिए एक बार में लगेगा, तो ये होगा दो सौ बयालीस। अभी दशमलव को दो ही अंक तक छोड़ देंगे, ठीक है, लगभग में ऐसा। तो भी का मान क्या हो जाएगा, यहाँ पर देखिए इस दोनों में भागा देने पर क्या आया जीरो पॉइंट फोर वन, तो यहाँ पे है सी गुना इसको भागा देने पे आ गया जीरो पॉइंट फोर वन, और इसमें गुना करेंगे तो भी बराबर zero point four one C आ गया, ठीक है, यानी भी में चाल इतना होगा। कहने का मतलब यह हुआ कि हीरा में जो प्रकाश की चाल है वो zero point four, zero point four one C है, अर्थात सी में जो प्रकाश की चाल है, मतलब कि हवा में जो प्रकाश की चाल है उसका जीरो पॉइंट वन गुना होगा हीरा में प्रकाश की चाल, तो कम होगा। ये तो पता ही है कि इसमें प्रकाश की चाल इसके अपेक्षा ज़्यादा होगा और इसमें प्रकाश की चाल इसके अपेक्षा कम होगा, क्योंकि उसका वो सघन माध्यम है। तो यहाँ पर देखिए यही पता चलता है कि जो सी में प्रकाश, प्रकाश की चाल है उसका जीरो पॉइंट फोर वन गुना है भी में प्रकाश की चाल, अर्थात हीरा में प्रकाश की चाल। तो ये कम है, भी में प्रकाश की चाल कम है इससे, क्योंकि जीरो पॉइंट यहाँ पे जीरो पॉइंट यानी एक से भी कम गुना है ये।
इसमें प्रकाश की चाल, ठीक है। अब एक से भी कम गुना, अगर पचास का हम लोग एक से कम गुना आधा करें तो कितना आता है, पच्चीस आता है, पच्चीस पचास से ज़्यादा तो आएगा नहीं। तो हीरा में जो प्रकाश की चाल है उसका जीरो पॉइंट फोर वन है, जो कि हीरा में प्रकाश की चाल से कम ही होगा, ठीक है। अगर उससे गुना करेंगे तो एक से ज़्यादा होता तो हीरा में प्रकाश की चाल जो है ना वो इससे ज़्यादा होता। तो यहाँ पे समझ में आ रहा है कि कम है, ठीक है, कम है। तो अब हमें कमी निकालना कि चाल कितने प्रतिशत से कम हो जाती है। तो पहले तो कम कितना हुआ, ये तो हीरा में प्रकाश की चाल है, और इसमें देखिए जो हवा में प्रकाश की चाल है वो इतना है। तो देखते हैं कम कितना हुआ। तो कमी निकालने के लिए अपने को यहाँ पर कमी अगर निकालना है तो कमी बराबर हो जाएगा जो हीरा में प्रकाश, हवा में प्रकाश की चाल है वो सी है, सी का मतलब वन सी, आपको पता है ये सब, तो वन सी है, और उसमें से अगर zero point four one C घटाएंगे तो ये अपने को कमी पता चलेगा कि इससे ये कितना कम है, यानी कि जो हीरा में प्रकाश की चाल है वो हवा में प्रकाश की चाल से कितना कम है। तो हवा में प्रकाश की चाल इतना था और हीरा में प्रकाश की चाल इतना है, और ये ज़्यादा होगा, आपको पता है कि हवा में प्रकाश की चाल ज़्यादा होगा तो ज़्यादा में से कम को घटाएंगे तो अपने को कमी पता चल जाएगा कि हीरा में प्रकाश की चाल जो कितना कम है। तो घटाएंगे, एक में से जीरो पॉइंट फोर वन घटाएंगे, एक में से तो दशमलव के बाद दो अंक है तो यहाँ पे दशमलव दो अंक है तो दो अंक दे दिए, डबल जीरो, ये एक है, और इसमें से जीरो पॉइंट फोर वन ये एक सी है और ये zero point four one C है, इसको घटाना है। तो दस में से एक को घटाएंगे नौ, और नौ में से चार को घटाएंगे पाँच, यहाँ पॉइंट है तो पॉइंट, इधर कुछ नहीं चूँकि एक तो पैंचा दिया होगा तो ये जीरो बच गया, इतना सी आया, कितना zero point five nine C आया। अब इसको ये इतना कम है, ये पता चल गया कि जो हीरा में प्रकाश की चाल है वो zero point five nine C कम है, इतना सी से इतना कम है, सी से इतना कम है, ये समझ लें। तो कमी अपने को पता चल गया। अब इसको परसेंटेज में सिर्फ बदल देना है, तो परसेंटेज ये किससे कम है, इससे कम है, ठीक है, हवा में प्रकाश से कम है ये इतना, तो हमें उससे ही तुलना करके परसेंटेज में बदलना होगा। तो देखेंगे कि इसके सापेक्ष इससे इससे ये कितना प्रतिशत कम है, तो सबसे पहले परसेंटेज में चेंज करना होगा। तो कमी प्रतिशत अगर निकालना होगा तो कमी प्रतिशत का फार्मूला भी अपने मैथ में पढ़ा होगा कि जो प्रारंभिक राशि उसको नीचे और जितना कमी आया उसको ऊपर और गुना सौ कर देंगे। वैसे हमने परसेंटेज का पता है कि कमी प्रतिशत, तो जो हीरा हवा में प्रकाश की चाल है उसमें हीरा हवा में प्रकाश की चाल सी है, इसमें जो आ, ये हीरा में प्रकाश की जो चाल है zero point five nine C, हवा में प्रकाश की चाल का आ, हवा में प्रकाश की चाल का हीरा में प्रकाश, हवा में प्रकाश के चाल में, मतलब ऐसा सोचे कि इसमें ये जो राशि है इसमें ये राशि कितना प्रतिशत है इसमें, जैसे कि एग्जांपल लेते हैं, मान लीजिए हमें पता करना है कि जो चार है पचास का कितना प्रतिशत है, पचास का कितना प्रतिशत है पचास का, ठीक है। तो क्या करना पड़ेगा कि ये जो चार है वो पचास का कितना प्रतिशत है, तो यही उसी प्रकार से देखना है कि जो हवा में प्रकाश की चाल है उससे ये कितना प्रतिशत कम है, अर्थात इसको परसेंटेज में बदलना है। अभी देखना है पचास का चार कितना प्रतिशत है, तो यानी कि पचास में चार ऊपर ऐसे लिखेंगे, ठीक है, पचास में चार कितना प्रतिशत है मतलब सौ से गुना करते हैं तो पता चल जाएगा पचास दूनी सौ आठ प्रतिशत है, चार दूनी आठ, आठ प्रतिशत है, ऐसे पता चल जाएगा। तो इसी प्रकार से इसमें कमी प्रतिशत जो जिससे हमें तुलना करना है हवा से, तो हवा नीचे और जितना कमी आया उतना ऊपर और गुना सौ, तो ये परसेंटेज में चेंज हो जाएगा। सी से सी खत्म, यानी कि जो आ, जो हवा में प्रकाश की चाल नीचे भी है और ऊपर भी हवा में प्रकाश की चाल, दोनों कॉमन, ये कट जाएगा, बचेगा जीरो पॉइंट फाइव नाइन। तो यहाँ पर जीरो पॉइंट फाइव नाइन और गुना सौ करना है, तो सौ अगर गुना करेंगे तो आ जाएगा उनसठ प्रतिशत, क्योंकि दो शून्य है तो ये दशमलव जो है दो अंक इधर खिसकेगा, यानी एक अंक ये हो गया, एक अंक ये हो गया, तो उनसठ के बाद दशमलव और इधर दशमलव के बाद कुछ है भी नहीं, तो ये सिर्फ उनसठ प्रतिशत होगा, तो कमी आ जाएगा इसका उनसठ परसेंट। I hope ये भी समझ में आ गया होगा। वीडियो को पेंट करते हैं, इसके बाद हम लोग जो ये physics physics हमने पढ़ा सेकंड चैप्टर, इसका क्वेश्चन आंसर देखने वाले। वीडियो अच्छा लगता है लाइक कमेंट शेयर जरूर से कर दे, और अगर आप चैनल पर नया चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।